नमस्कार। आज हम Joseph Conrad की कहानी The Lagoon को Hindi में पढ़ेंगे। कहानी थोड़ी लंबी है और टफ भी है। अगर आप लोग शॉर्टकट चाहते हैं तो बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि इस कहानी में कुछ ऐसे शब्द हैं जो कि आपको किसी समरी में या फिर किसी शॉर्टकट में नहीं मिलेंगे। एक एक शब्द आपको ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि जब क्वेश्चंस आते हैं तब आपको टेक्स्ट की पूरी जानकारी होना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये कहानी क्या आप किसी भी कहानी या ऐसे नॉवल या ड्रामा कोई भी जॉनरा हो लिटरेचर का, आप कभी समरी पर मत जाइएगा, क्योंकि जो ऑथर कहना चाहता है वो बात सिर्फ आपको डिटेल्ड स्टडी में ही मिलेगी। शुरू करते हैं कहानी को। The white man, गोरा आदमी, लीनिंग झुकते हुए या टिके हुए, विद बोथ आर्म्स दोनों बाहों से, ओवर द रूफ छत के ऊपर, ऑफ द लिटिल हाउस छोटे से घर की, in the stern of the boat. Stern क्या होता है? Back part of the ship या बोट का, चाहे शिप का या बोट का, नाव का या शिप का जो पिछला भाग होता है उसको बोलते हैं स्टर्न। तो जो नाव है उसके पिछले भाग में सैड बोला टू द स्टीयरमैन, स्टीयरमैन जो चला रहा होता है नाव को, उससे बोला, वी विल पास हम बिताएँगे, द नाइट रात, इन अरसट्स क्लियरिंग। अरसद के, अब ये क्लियरिंग क्या होता है? अब देखिए, मैं, मैं इसीलिए कहती हूँ ना, समरी अगर आप पढ़ेंगे तो ये वर्ड्स आपको पता नहीं चलेंगे जिन पर के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी आते हैं, फिलअप्स भी आते हैं। तो ये क्लियरिंग क्या होती है? जब किसी जंगल को काटकर, पेड़ों को काटकर कृषि योग्य भूमि बनाई जाती है, एग्रीकल्चरल लैंड बनाई जाती है, तो उसको क्लियरिंग कहते हैं। क्लियर माने साफ करना, तो क्लियरिंग यानी पेड़ों को काटकर कृषि योग्य बनाई गई भूमि कहलाती है क्लियरिंग। तो हम अरसद के खेतों में या उसके, आप जैसे फार्म लैंड कह सकते हैं, वहाँ पर रुकेंगे। इट इज़ लेट, ये अब देर हो गई है। द माले ओनली ग्रंटेड। अब ये माले क्या है? आ, माले जगह है जहाँ की ये कहानी है। तो द माले का मतलब यहाँ हुआ जो लोग थे माले के, वो लोग ओनली ग्रंटेड मतलब कि घुरघुराए। ग्रंट माने होता है घुरघुराना, बड़बड़ाना। तो वो जो लोग थे नाव में वो केवल बड़बड़ाए, घुरघुराए, एंड वेंट ऑन लुकिंग और देखते रहे, फिक्स्डली टकटकी लगाकर, एट द रिवर नदी को। द वाइट मैन गोरे आदमी ने, रेस्टेड टिकाई, हिज चिन अपनी ठोड़ी, ऑन हिज क्रॉस्ड आर्म्स अपनी क्रॉस्ड आर्म्स होती है, एक दूसरे में बाहें फंसा लेते हैं, तो अपनी फंसी हुई बाहों में, एंड गेज्ड और निहारा, at the wake of the boat. ये वेक क्या होती है?
जब आपने देखा होगा कोई नाव चलती है या शिप चलता है पानी में तो पीछे एक लकीर सी बनती चली जाती है लहर सी बनती चली जाती है पानी में तो उसको कहते हैं वेक। तो ये वर्ड्स आप ज़रूर नोट कीजिएगा अपनी नोटबुक में, क्योंकि फिलअप्स में आते हैं ये, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में इनके मीनिंग पूछ लिए जाते हैं। तो वेक वो लकीर है आप लिख सकते हैं trail left in water by a moving ship और बोट। तो वो लकीर है जो नाव या जहाज़ चलते हुए अपने पीछे छोड़ते हैं। तो उसने गेज्ड देखा एट the wake उस लकीर पर ऑफ़ the boat नाव की। एट the end अंत में of the straight avenue straight माने सीधा अवेन्यू होता है वो इस गली या रास्ता। अब गली क्या जहाँ पर ये लोग हैं नदी में या समुद्र में और वहाँ पर क्या है, आसपास पेड़ है। तो जो पेड़ों की छायादार रास्ता होता है, उसके लिए अवेन्यू शब्द आया है। तो सीधे रास्ते को at the end of the straight avenue यानी सीधे रास्ते के अंत में ऑफ़ फॉरेस्ट जंगलों के cut by the intense glitter of the river. Cut यानी फॉरेस्ट जो जंगल का कट था by the intense glitter intense means गहरा ग्लिटर चमक ऑफ़ the river नदी की the sun appeared सूरज दिखाई दे रहा था अनक्लाउडेड यानी बिना बादलों का एंड डैजलिंग और चकाचौंध करता हुआ पोइज्ड माने बैलेंस्ड संतुलित रूप से लो नीचा ओवर the water पानी के ऊपर that shown जो चमक रहा था स्मूथली यानी सामान्य तरीके से, सुदृढ़ तरीके से, वैसे तो स्मूथ माने चिकना होता है, लेकिन आराम से चमक रहा था like a band of metal. तो बैंड होता है फीता, बैंड ऑफ़ मेटल यानी एक मेटल के धातु के फीते की तरह। तो ये धातु के फीते की तरह कौन चमक रहा था? वाटर, ओवर the water. तो ये वाटर को मॉडिफाई कर रहा है ये पूरा क्लॉज, पानी ओवर the water, उस पानी के ऊपर that shown जो चमक रहा था स्मूथली मतलब चिकने तरीके से, आराम से, like a band of metal यानी धातु के एक फीते की तरह। तो जो पानी था उसकी विशेषता है ये, ना कि सूरज की। The forest jungle, sombre, sombre माने होता है सीरियस, गंभीर, शांत, एंड डल और मतलब धुंधले। स्टूड खड़े थे, मोशनलेस गतिहीन, हिल नहीं रहे थे, जंगल तो वैसे भी नहीं हिलते, लेकिन आप जब मैकबेथ पढ़ेंगे ना शेक्सपियर का नाटक, तो उसमें आप देखेंगे कि जंगल भी चल दिए थे उसमें, लेकिन चले किस तरीके से वो आप नाटक पढ़ के ही जान पाएँगे।
तो क्या है? स्टूड मोशनलेस खड़े थे, गतिहीन एंड साइलेंट और शांत ऑन ईच साइड दोनों ओर of the broad stream broad माने चौड़ी स्ट्रीम धारा के, चौड़ी धारा के दोनों ओर खड़े थे। एट the foot यानी एट the foot का मतलब है जड़ में नीचे ऑफ़ बिग बड़े टावरिंग यानी ऊँचे टावर जैसे, मीनारों जैसे ट्रीज पेड़ों के ट्रंकलेस ट्रंक होता है तना ट्रंकलेस जिनमें तना नहीं है, केवल लंबी लंबी पत्तियाँ होती हैं तो ट्रंकलेस बिना तने वाले नीपा पाम्स तो ये एक तरीके के ताड़ के वृक्ष हैं, पाम माने ताड़ होता है, नीपा उसका नाम है। तो उनमें क्या होता है, ट्रंक नहीं होता, तना नहीं होता, लंबे लंबे पत्ते होते हैं। तो ट्रंकलेस नीपा पाम, यानी बिना तने वाले नीपा ताड़ रोज, यानी उठे हुए थे फ्रॉम the mud, कीचड़ से ऑफ़ the bank, किनारे के इन बंचेस, यानी गुच्छों में ऑफ़ लीव्स, पत्तियों के इनॉर्मस, जो कि विशाल पत्तियाँ थी एंड हैवी और भारी थी, दैट जो कि हंग लटकी हुई थी अनस्टरिंग बिना हिले over the brown swirl of eddies. Over माने ऊपर the brown यानी कि कत्थई स्वर्ल कह सकते हैं घेरा ऑफ़ एडीज भंवर। वैसे तो स्वर्ल मीन्स भी भंवर होता है और एडीज मीन्स भी भंवर होता है ई डबल डी वाई होता है। और ये प्लूरल में दिया है तो वाई हटा के आई ई एस हो गया। तो भंवरों के घेरे में, कत्थई भंवरों के घेरे में। भंवर क्या होता है आपको पता ही होगा, पानी गोल गोल घूमता है और उसमें अगर नाव फंस जाए किसी की भंवर में तो वो डूब जाती है। इन the stillness, stillness होती है शांति, साइलेंस ऑफ़ the air, हवा की, एवरी ट्री हर पेड़, एवरी लीफ हर पत्ती, एवरी बाव हर टहनी, हर शाखा, एवरी टेंड्रिल। टेंड्रिल क्या होती है? अगर आपने आ, मटर का खेत देखा हो या मटर के पौधे देखे हो या फिर ये जितनी भी बेलें होती हैं उनमें एक कुंडली सी होती है गोल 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 गोल, और अब वो कोई भी वहाँ पर लकड़ी खड़ी हो या कुछ भी हो तो उस पर क्या है वो गोल कुंडली मार लेती है, उसको टेंड्रिल बोलते हैं, उसी के सहारे वो चलती जाती है बेल। यानी उसे जरा सा भी कोई सहारा मिल जाए, लकड़ी वहाँ खड़ी कर दीजिए तो उस पर एक गोल गोल कुंडली बन जाएगी और फिर उसका सहारा लेकर वो बेल ऊपर चढ़ जाती है, तो इसको टेंड्रिल बोलते हैं। तो एवरी टेंड्रिल हर कुंडली ऑफ़ क्रीपर लताओं की, एंड एवरी पेटल और हर पेटल क्या होती है, फूल की जो पंखुड़ियाँ होती हैं, एवरी पेटल हर पंखुड़ी ऑफ़ माइन्यूट माने छोटे, ब्लॉसम माने फूल, हर छोटे फूल की सीम्ड लगती थी to have been bewitched. Bewitched क्या होता है? मंत्रमुग्ध होना, जैसे है कि हमारे ऊपर किसी ने जादू कर दिया हो, तो ऐसा लगता था कि जैसे उन सब पर किसी ने जादू कर दिया है, इनटू इमोबिलिटी, और जादू की वजह से वो कैसे दिख रहे थे, इमोबिलिटी, जादू की वजह से वो इमोबाइल हो गए, मोबाइल माने घूमना, और इमोबाइल इमोबिल इमोबाइल मतलब जो हिल नहीं रहा, तो इमोबिलिटी मतलब कि एकदम स्थिरता।
इनटू एन इमोबिलिटी एक स्थिरता में परफेक्ट जो कि पूर्ण थी एंड फाइनल और अंतिम थी। यानी हर चीज़ इतनी शांत हो गई थी कि बिल्कुल मूव नहीं कर रही थी, हिल नहीं रही थी इमोबाइल हो गई थी, हर चीज़ स्थिर हो गई थी। नथिंग मूव्ड कुछ भी नहीं हिल रहा था ऑन the river नदी पर बट लेकिन द एट पेडल्स जो आठ पेडल थे, यानी चप्पू होते हैं ना जिनसे नाव चलाई जाती है, वो दैट रोज जो कि उठते थे फ्लैशिंग चमकते हुए रेगुलरली लगातार डिप्ड डूबते थे टुगेदर साथ साथ with a single splash single माने एक स्प्लैश मीन छपाक की अब जो आवाज़ होती है तो एक साथ उठते थे वो चप्पू और एक साथ डूबते थे छपाक की आवाज़ करते हुए। वाइल जबकि द स्टीयरमैन जो नाव खेने वाले थे, खिवैया स्वेप्ट राइट एंड लेफ़्ट यानी स्वेप्ट माने चलाते थे अपने चप्पू को राइट सीधी तरफ़ एंड लेफ़्ट बाई तरफ़ with a periodic and sudden flash periodic जो एक निश्चित अवधि के बाद होता है, जैसे दो सेकंड बाद या एक तीस सेकंड बाद तो वो पीरियोडिक होता है। एंड सडन और अचानक फ्लरिश यानी आवाज़ के साथ ऑफ़ his blade अपने उस ब्लेड के चप्पू में जो ब्लेड लगा होता है पानी को काटने के लिए मतलब वैसा ब्लेड नहीं जो जैसे आप दाढ़ी बनाते हैं, वो ब्लेड नहीं। मतलब एक आपने देखा होगा नाव चलाने का जो चप्पू होता है, आगे से थोड़ा सा फ्लैट होता है तो उसको ब्लेड ब्लेड कहते हैं। Describing a glinting semi circle describing यानी दिखाते हुए, वर्णन करते हुए अ ग्लिंटिंग माने चमकता हुआ सेमी सर्कल अर्धगोला एबव his head उसके सिर के ऊपर। The churned up churn churn का होता है जो चलाते हैं, जैसे आप दही को चला के मट्ठा बनाते हैं, रायता बनाते हैं तो उसको चर्निंग बोलते हैं। तो चर्नड अप यानी कि फेंटा गया वाटर, पानी, फ्रोथ, उसमें झाग उठ रहा था। जब हम दूध को भी चलाते हैं, मट्ठे को चलाते हैं, दही को, तो उसमें झाग उठाता है जो कि बाद में मक्खन के रूप में परिवर्तित हो जाता है। ऐसे ही जो पानी है वो जैसे कि उसको चलाया जा रहा था, उसको फेंटा जा रहा था, उसमें से झाग उठ रहा था। अलोंग साइड यानी किनारे पर या दोनों ओर विद अ कंफ्यूज्ड मर्मर और कंफ्यूज माने जिसमें कोई आप कह सकते हैं अफरा तफरी से भरा हुआ मरमर माने बड़बड़ाहट। एंड और द वाइट मैंस जो गोरा आदमी था उसकी कैनो मतलब कि नाव एडवांसिंग यानी आगे बढ़ती हुई अप स्ट्रीम धारा की ओर, धारा के ऊपर की ओर in the short lived disturbance short lived जो थोड़े समय तक रहता है, क्षणिक डिस्टर्बेंस आप बाधा कह सकते हैं hurdle of its own making जो उसकी खुद की बनाई हुई थी सीम्ड प्रतीत हो रही थी टू एंटर घुसती हुई द पोर्टल्स पोर्टल होता है द्वार ऑफ़ अ लैंड एक धरती के फ्रॉम which जिसमें से कि the very memory यहाँ तक कि एक याद ऑफ़ मोशन गति की हैड फॉर एवर डिपार्टेड हमेशा के लिए जा चुकी थी। यानी कि वहाँ पर इतनी शांति थी कि मोशन क्या होती है, उसकी याद भी वहाँ से जा चुकी थी। The white man गोरा आदमी टर्निंग his back अपनी पीठ घुमाते हुए अपॉन the setting सन डूबते हुए सूरज की ओर लुक्ड उसने देखा along the empty and broad expanse empty माने खाली ब्रॉड माने विस्तृत एक्सपेंस विस्तार यानी जो सामने भी, जो भी दृश्य था उसको विशाल दृश्य को उसने देखा। Of the sea reach sea reach क्या होता है? जो सीधा रास्ता होता है नदी का, जहाँ पर वो समुद्र से जाकर मिलती है तो उसको देखा। For the last three miles पिछले तीन मील से ऑफ़ इट्स कोर्स अपने रास्ते के the wandering घूमती हुई हेजिटेटिंग मतलब झिझकती हुई रिवर नदी एज if जैसे कि एंटाइस्ड उसको यानी एंटाइस माने होता है आकर्षित करना, उसको आकर्षित कर लिया गया हो इररेजिस्टिबली रेजिस्ट माने विरोध करना, बचना और इररेजिस्टिबली जिससे आप नहीं बच सकते। तो ऐसे तरीके से उसको जैसे नदी को आकर्षित कर लिया गया हो कि वो बच नहीं सकी। बाय द फ्रीडम यानी आज़ादी से ऑफ़ एन ओपन होराइजन एक खुले हुए होराइजन होता है क्षितिज, जहाँ पर धरती और आकाश एक दूसरे से मिलते हुए दिखाई देते हैं, वो होराइजन होता है। तो खुले हुए क्षितिज के फ्लोज यानी बहती है स्ट्रेट माने के सीधी इनटू the सी समुद्र में। तो मैंने अभी जैसे आपको बताया ना सी रीच तो वो जगह होती है, सीधा रास्ता होता है जहाँ पर एकदम से नदी जाके समुद्र में मिल जाती है। फ्लोज बहती है स्ट्रेट सीधी टू the east यानी पूरब को टू the east उस पूरब को that harbours जो कि संभाले रखता है बोथ दोनों को लाइट एंड डार्कनेस लाइट यानी रोशनी को भी और डार्कनेस यानी अंधेरे को भी। एस्टर्न ऑफ़ द बोट तो अभी जो ऊपर शब्द आया था स्टर्न मैंने आपको बताया था, वही ये शब्द है एस्टर्न भी, और इसका भी वही मतलब है कि जहाज़ या नाव का पीछे वाला भाग। एस्टर्न ऑफ़ द बोट यानी पीछे वाला भाग, ये आप नोट कर लीजिएगा इन वर्ड्स को, ये फिलअप्स में आ सकते हैं, या फिर आपसे इनका मीनिंग भी पूछा जा सकता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में। एस्टर्न ऑफ़ द बोट यानी नाव का पिछला भाग the repeated call of some bird यानी रिपीटेड यानी कि बार बार कॉल आने वाली आवाज़ ऑफ़ सम बर्ड किसी चिड़िया की अ क्राई एक चीख डिस्कॉर्डेंट डिस्कॉर्डेंट होती है जो कि जिसमें कोई लय नहीं होती, लयहीन, लय नहीं होती, कोई ताल नहीं होती, यानी कभी छोटी आवाज़ निकली, कभी बड़ी आवाज़ निकली, तो इस तरीके से किसी चिड़िया की आवाज़ थी। डिस्कॉर्डेंट यानी लयहीन एंड फीबल और कमज़ोर, फीबल मीन्स कमज़ोर। Skipped along over the smooth water, skipped along मतलब कि उछली, इसके माने उछलना, along over the smooth water चिकने पानी के ऊपर से वो आवाज़ उछली, यानी आवाज़ के उछली, चिड़िया आवाज़ करते हुए उछली, एंड लॉस्ट सेल्फ और उसने अपने आप को खो दिया। बिफोर it could reach इससे पहले कि ये पहुँच पाती the other शोर दूसरे किनारे पर। In the breathless silence, breathless यानी जो सांस विहीन, साइलेंस शांति ऑफ the world संसार की। The steersman, इस यानी जो खिवैया मैंने आपको शब्द बताया था, नाव को चलाने वाला, जब बस को चलाने वाले को तो ड्राइवर कहेंगे, एरोप्लेन चलाने वाले को हम क्या कहेंगे, पायलट कहेंगे, और नाव चलाने वाले को स्टीयर्समैन यानी खिवैया कहेंगे। तो खिवैये ने डग यानी घुसाया his pedal अपना चप्पू इनटू the stream धारा में, एंड हेल्ड हार्ड और यानी पूरी ताकत से पकड़ा, विद स्टिफेंड, स्टिफ कठोर हो जाते हैं जब आप ताकत लगाते हैं तो हाथ की जो मांसपेशियाँ हैं बाहों की वो स्टिफ हो जाती हैं, एकदम कठोर हो जाती हैं। तो स्टिफेंड आर्म्स यानी कठोर बाहों से उसको पकड़ा, his body उसका शरीर, थ्रोन फॉरवर्ड आगे की ओर गिर गया, मतलब आगे की ओर झुक गया जब वो जोर लगा रहा था। The water गर्गल्ड, पानी ने, गर्गल की साउंड होती है, Hindi में हम उसको कलकल ध्वनि बोलते हैं, तो पानी ने कलकल की आवाज की अलाउड जोर से। एंड सडनली और अचानक से the long straight reach, long लंबा, स्ट्रेट सीधा, रीच रास्ता, सीम्ड प्रतीत होने लगा, टू पाइवट जैसे कि वो घूम रहा हो, ऑन इट्स सेंटर अपने केंद्र पर। The forest जंगल स्वंग घूमने लगे इन अ सेमी सर्कल एक अर्धवृत्त में, एक अर्ध गोले में। एंड और the slanting यानी ढालू बीम्स किरणें ऑफ सनसेट सूर्यास्त की टच्ड छू रही थी the broad side, broad side यानी चौड़े चौड़ी जो साइड थी ऑफ the canoe, canoe का मतलब आपने अभी पढ़ा था, मतलब कि वो जो नाव थी विद अ फायरी ग्लो, एक ग्लो माने चमक होती है, फायरी आग के जैसे, आग के जैसी चमक के साथ छूने लगी। थ्रोइंग यानी फेंकते हुए the slender पतली एंड डिस्टॉर्टेड और मुड़ी तुड़ी शेडोज परछाइयां ऑफ इट्स क्रू, क्रू वो सदस्य होते हैं जो नाविकों का दल होता है उसके सदस्य होते हैं उसको क्रू बोलते हैं, क्रू मेंबर्स कहलाते हैं वो, तो नाविकों का दल।
तो नाविकों के दल पर अपॉन the streaked upon माने ऊपर the streaked यानी धारा ग्लिटर माने चमक ऑफ़ the river नदी की। तो नदी की चमकती हुई धारा के ऊपर। The white man गोरा आदमी टर्न्ड मुड़ा टू लुक अहेड आगे देखने के लिए the course रास्ता ऑफ़ the boat नाव का हैड बीन ऑल्टर्ड बदल दिया गया था एट राइट एंगल्स यानी राइट एंगल समकोण पर ऑफ़ the stream धारा के। And the carved dragon head और कार्व्ड बने, बना हुआ ड्रैगन हेड ड्रैगन एक काल्पनिक सांप होता है तो काल्पनिक सांप का सिर ऑफ़ इट्स प्रो तो अभी आपने जो स्टर्न या एस्टर्न पढ़ा था, वो नाव का पिछला भाग था और ये P R O W prow इसको नोट कर लीजिए, ये नाव का या जहाज़ का अगला भाग होता है प्रो। तो <clears throat> जो नाव का आगे का हिस्सा था, वो एक ड्रैगन हेड की तरह बना हुआ था, यानी कार्व करके लकड़ी को काट कर तराश कर एक ड्रैगन हेड जैसा उस पर बनाया हुआ था। तो and the carved dragon head of its prow यानी अगला जो हिस्सा था नाव का, उसका तराशा हुआ सांप का सिर, ड्रैगन का सिर वॉज़ पॉइंटिंग यानी अब इंगित कर रहा था नाव अब एट अ गैप एक गैप होता है खाली स्थान, एक खाली स्थान की ओर in the fringing bushes fringing होती हैं जो किनारे पर होती हैं, किसी नदी के किनारे किनारे जो झाड़ियाँ होती हैं तो उसको कहते हैं फ्रिंजिंग बुशेस तो उन जो किनारे वाली झाड़ियाँ थीं, उनमें एक गैप था, खाली स्थान था, उसकी ओर वो नाव जा रही थी ऑफ़ the bank यानी किनारे के। It glided through यानी ये तैर कर गई brushing the overhanging twigs brushing माने झाड़ते हुए, टकराते हुए the over hanging ऊपर से लटकी हुई ट्विग्स जो लताएँ थीं उनसे एंड डिसअपियर्ड और गायब हो गई फ्रॉम the river नदी से लाइक जैसे कि <coughs> सम कोई <coughs> कोई स्लिम माने दुबला पतला एम्फीबियस एम्फीबियस इसको आपको मालूम होगा, कुछ प्राणी ऐसे होते हैं जो कि ज़मीन पे भी रह लेते हैं और पानी में भी रह लेते हैं, उनको एम्फीबियन कहा जाता है। तो वो नाव ऐसे गायब हो गई जैसे कि कोई दुबला पतला उभयचर बोलते हैं इसको हिंदी में, एम्फीबियन को, जो प्राणी ज़मीन पे भी रह लेता है और पानी में भी रह लेता है, जैसे कि सांप है, मगरमच्छ है, मेढक है, इनको उभयचर हिंदी में बोला जाता है और एम्फीबियन इंग्लिश में बोला जाता है। तो वो नाव किसी उभयचर क्रीचर प्राणी की तरह लीविंग छोड़ते हुए the water पानी को और फॉर इट्स लेयर लेयर होती है मांद, जैसे कोई उभयचर प्राणी अपनी मांद की ओर जा रहा हो इन the forest जंगलों में। तो इस तरीके से गई नाव। ये एक बहुत खूबसूरत सिमिली है। मैं आपको लिटरेरी डिवाइसेस बता चुकी हूँ और फिगर्स ऑफ़ स्पीच पे एक वीडियो बना चुकी हूँ। काफ़ी बड़ा वीडियो है, ढाई घंटे का फिगर्स ऑफ़ स्पीच पे। तो वहाँ पर आपने पढ़ सकते हैं कि कौन कौन से फिगर्स ऑफ़ स्पीच होते हैं। तो ये यहाँ पर जो कंपैरिजन किया गया है नाव का एक एम्फीबियन से, एक उभयचर प्राणी से जो कि पानी में से निकलकर अपनी मांद में L A I R lair माने मांद, अपनी मांद में, अपनी गुफा में जो कि उसने जंगलों में बनाई हुई है इन the forest उसमें जा रहा हो। तो ये बहुत खूबसूरत सिमिली है और आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में या very short answer type questions में पूछा जा सकता है कि यहाँ कौन सा फिगर ऑफ़ स्पीच है तो ये सिमिली है। The narrow creek narrow mean सकरा पतला क्रीक जो कटान था वॉज़ वो था लाइक अ डिच एक खाई की तरह। टॉर्चुअस फेबुलस डीप टॉर्चुअस परेशान करने वाला फेबुलस काल्पनिक सा डीप गहरा। फिल्ड भरा हुआ विद ग्लूम अंधेरे से under the thin strip under means नीचे the thin means पतली स्ट्रिप पट्टी ऑफ़ प्योर यानी खालिश, पवित्र एंड शाइनिंग ब्लू और चमकते हुए नीले ऑफ़ the heaven आकाश के, यानी चमकते हुए आकाश के नीले रंग के नीचे। इमेंस विशाल ट्रीज पेड़ सोर्ड अप ऊँचे उठे हुए थे इनविजिबल अदृश्य बिहाइंड पीछे the festooned draperies of creepers festoon क्या होती है? जो झालर लगी होती है ना तोरण लगा होता है, झालर लगी होती है सजावट के लिए तो वो झालर वाले ड्रेपरी ड्रेपरी होती है मतलब कपड़ा, पोशाक ऑफ़ क्रीपर्स लताओं की। तो पेड़ों के ऊपर बेलें चढ़ी हुई हैं और वो बेलें ऐसी लग रही हैं जैसे कि पेड़ों ने झालर वाले कपड़े पहन रखे हों। तो ये इमेजेस हैं, आप लिटरेरी डिवाइसेस के बारे में जब लिखेंगे इस स्टोरी की तो ये चीज़ें मेंशन करेंगे कि पेड़ के ऊपर जो क्रीपर्स हैं वो उनकी फेस्टून्ड ड्रेपरीज लग रही हैं, जैसे उन्होंने झालर वाले कपड़े पहन रखे हों। हियर एंड there यहाँ वहाँ नियर पास में the glistening blackness glistening means चमकती हुई ब्लैकनेस कालापन ऑफ़ द वाटर पानी का अ ट्विस्टेड रूट ट्विस्टेड माने मुड़ी हुई रूट जड़ ऑफ़ सम टॉल ट्री किसी ऊँचे पेड़ की शोर दिखाई दे रही थी। अमंगस मीन्स बीच में the tracery of small ferns tracery means नक्काशी होती है, सजावट होती है छोटे छोटे फर्न के पेड़ों की।
ब्लैक काले एंड डल और धुंधले रिदिंग मीन्स मुड़े हुए एंड मोशनलेस और गतिहीन लाइक जैसे कि एन अरेस्टेड स्नेक एक कैद किया हुआ सांप हो। The short words छोटे छोटे शब्द ऑफ़ the peddlers peddler वही जो नाव चलाने वाले नाविक हैं, उनके रिवर्बरेटेड मतलब गूंज रहे थे लाउडली ज़ोर से बिटवीन बीच में the thick यानी घने एंड सोम्बर और अंधेरे वॉल्स दीवारों ऑफ़ वेजिटेशन वनस्पति की। तो जो वनस्पति की घनी और अंधेरी दीवारें थीं, वहाँ नाविकों के छोटे छोटे शब्द गूंज रहे थे। डार्कनेस अंधेरा ऊज्ड आउट निकल रहा था फ्रॉम बिटवीन the trees पेड़ों के बीच में से होकर। दो through the tangled maze through का मतलब होता है मेज से होकर टेंगल्ड माने उलझे हुए मेज होती है भूल भुलैया ऑफ़ the creepers लताओं की। तो जो लताओं की भूल भुलैया थी, आपस में उलझी हुई बेलें, उनकी भूल भुलैया के बीच में से अंधेरा निकल रहा था। फ्रॉम बिहाइंड यानी पीछे से the great Vishal fantastic यानी काल्पनिक, बड़ा आश्चर्यचकित करने वाला एंड अनस्ट्रिंग अनस्ट्रिंग माने न हिलने वाली, शांत, खामोश लीव्स पत्तियाँ। The darkness अंधेरा मिस्टीरियस मीन्स रहस्यमयी एंड इनविंसिबल और अजेय। The darkness अंधेरा सेंटेड जो कि खुशबू से भरा हुआ था एंड पॉइजनस और जहरीला था ऑफ़ इम्पेनिट्रेबल फॉरेस्ट इम्पेनिट्रेबल जिनके पार नहीं जाया जा सकता फॉरेस्ट माने जंगल, ऐसे जंगलों का अंधेरा। The man means लोग पोल्ड पोल का मतलब होता है नाव चलाना, खेना। तो नाव चला रहे थे, प्रोपेल करना, नाव को आगे बढ़ाना तो वो पोल कहलाता है। तो the man polled यानी जो लोग थे वो नाव को आगे बढ़ा रहे थे इन the shoaling water. ये शोलिंग का दो अर्थ होते हैं और दोनों ही यहाँ पर लागू होते हैं। शोल का एक तो मतलब होता है नदी का जो छिछला किनारा होता है जहाँ बालू बहुत होती है, बहुत गहरा नहीं होता, तो वो भी शोल कहलाता है। और मछलियों का जो झुंड है वो भी शोल कहलाता है। तो यहाँ दोनों ही अर्थ लागू हो सकते हैं कि जो मनुष्य थे नाव में बैठे हुए, वो नाव को चला रहे थे उथले पानी में या फिर ऐसे पानी में जिसमें मछलियों के झुंड तैर रहे थे। तो ये आपसे पूछा जा सकता है फिलअप्स में भी और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में भी कि शोल के यहाँ पर दो अर्थ हैं और दोनों ही यहाँ पर एप्लीकेबल हैं। The creek जो दरार थी, वो जो कट था, क्रीक माने दरार या कट, ब्रॉडेंड वो चौड़ा हो गया, ओपनिंग आउट यानी खुलता हुआ, into a wide sweep वाइड विस्तृत स्वीप फैलाव ऑफ़ अ स्टेगनेंट यानी रुके हुए लगून में। तो लेगून वो पानी होता है जो कि मतलब एक साइड को निकल जाता है, पश्च पीछे की तरफ़ रह जाता है, यानी एक तो ये होता है कि पानी आगे को बढ़ता जाता है और कटान से कहीं भर गया साइड में पानी तो वो लगून वो वहाँ पे बन जाता है, स्टेगनेंट रहता है वो। तो ये स्टेगनेंट लगून की तरफ़ वो जो कट था नदी का, नदी के किनारे में जो कट था और वो जाके आकर, आगे जाकर कहाँ मिला, कहाँ जाकर खुला, स्टेगनेंट Lagoon में। तो the creek broadened opening into a wide sweep of a stagnant lagoon. तो जो कटाव था किनारे का वो चौड़ा हो गया और आगे जाकर खुला वो एक विस्तृत फैलाव में एक ठहरे हुए लेगून के। The forest जंगल रिसीडेड पीछे छूट गए from the marshy bank. Marshy होता है दलदली, दलदली किनारे से लीविंग छोड़ते हुए अ लेवल स्ट्रिप, लेवल माने समतल, स्ट्रिप माने पट्टी, ऑफ़ ब्राइट ग्रीन चमकती हुई हरियाली की। रीडी ग्रास, रीड होता है जो पतली पतली डंडियाँ होती हैं, बिंडौरी बोलते हैं, उन पे ऊपर एक मतलब सफ़ेद सफ़ेद सा वो होता है, फूल सा होता है। रीड्स आपने देखी होंगी सड़क किनारे बहुत सारी ऐसी घास होती है, नदी किनारे अक्सर ये उगते हैं। तो रीडी ग्रास, तो रीड वाली बिंडौरी वाली घास थी। In frame, to frame the reflected beauty, to frame जैसे कि वो फ्रेम बना रही हो, चारों तरफ़ से मढ़ रही हो, द रिफ्लेक्टेड मीन्स दिखाई देने वाली, ब्लूनेस नीलेपन को, ऑफ़ the sky आकाश के। तो आकाश की का जो नीलिमा है, जो नीलापन है, उसको जैसे एक फ्रेम में मढ़ रही हो, ऐसी घास थी रीड्स वाली। A fleecy pink cloud, fleece मतलब जो फर होता है भेड़ का, ऊन होती है, उसको फ्लीस बोलते हैं। तो एक ऊनी पिंक गुलाबी क्लाउड बादल, एक ऊनी या फिर रुई के जैसा गुलाबी बादल ड्रिफ्टेड तैर रहा था हाई एबव बहुत ऊपर। Trailing the delicate colouring, trailing माने पीछे लकीर खींचता हुआ, अपने साथ खींचता हुआ, the delicate नाजुक कलरिंग रंग को, ऑफ़ इट्स इमेज अपनी छवि के, अपनी मतलब के पिक्चर के, अपनी तस्वीर के, अंडर द फ्लोटिंग लीव्स तैरती हुई पत्तियों के नीचे, एंड द सिल्वरी ब्लॉसम्स और सुन नहीं सिल्वरी मतलब चांदी के रंग जैसे ब्लॉसम्स फूल ऑफ़ the lotus कमल के। तो उनमें जहाँ नीचे कमल के फूल हैं, उनकी पत्तियाँ हैं, उनमें ऊपर से बादल की जो है इमेज गिर रही है। पानी में वहाँ पर बादल की इमेज दिखाई दे रही है और ऊपर बादल कैसा है? पिंक कलर का है, रुई के जैसा है, ऊनी बादल है, वो ऊपर तैर रहा है और नीचे पानी में उसकी इमेज दिखाई दे रही है। तो ये बहुत खूबसूरत तस्वीर है। ये इमेजरी कहलाती है, ये भी एक लिटरेरी डिवाइस है। तो इसको आप मेंशन करेंगे जब क्रिटिकल अप्रिसिएशन लिखेंगे इस स्टोरी की। अ लिटिल हाउस एक छोटा सा घर पर्स्ड <coughs> जो कि स्थित था ऑन हाई पाइल्स हाई माने ऊँचे पाइल्स माने ढेर। तो नदी किनारे जैसे चट्टाने हैं तो वहाँ पर एक छोटा सा घर है पर्स्ड माने स्थित। अपियर्ड जो दिख रहा था ब्लैक काला इन the distance दूर से। <coughs> नियर it इसके पास टू दो टॉल लंबे निबोंग पाम्स। तो ये एक और तरह के ताड़ हैं निबोंग पाम्स। निबोंग नाम है, जैसे स्पेसीज होती है ना बहुत सारे पेड़ों की, बहुत सारी तरह के पेड़ होते हैं। जैसे कि आप आम को ही लीजिए तो दशहरी आम है, लंगड़ा आम है। तो इसी तरीके से जो पाम हैं, जो ताड़ के पेड़ हैं, उनके अलग अलग स्पेसीज हैं। तो ये निबोंग स्पेसीज के दो लंबे पेड़ थे। That seemed जो लगते थे टू हैव कम आउट कि वो आए हों ऑफ़ the forest जंगलों से इन the background जो पीछे पृष्ठभूमि में थे। लीन्ड झुके हुए थे स्लाइटली हल्के से over the ragged roof over माने ऊपर of the ragged roof mean टूटी हुई, जो टूटी फूटी छत है उसके ऊपर। विद अ सजेशन और ऐसा सजेशन दे रहे थे, ऐसा सुझाव दे रहे थे, ऐसा दिखा रहे थे जैसे कि of ten sad tenderness sad माने दुख से भरी हुई, दुखी। टेंडरनेस नाजुकता और एंड केयर और जैसे कि वो केयर कर रहे हों देखभाल कर रहे हों इन the droop वो झुके हुए ऑफ़ their leafy अपने पत्तियों वाले एंड सोरिंग और उड़ते हुए हेड्स सिरों पर। यानी उन्होंने अपना सिर ऐसे झुकाया हुआ था पेड़ों ने, जैसे कि वो उदास हों और केयर कर रहे हों इस घर की, इस घर की देखभाल कर रहे हों, उसकी सुरक्षा कर रहे हों। The steersman खिवैया ने पॉइंटिंग इशारा करते हुए विद his pedal अपने चप्पू से सैड कहा अरसज is there Arsaj वहाँ पर है। आई सी मैं देख रहा हूँ his canoe उसकी नाव को, उसकी डोंगी को फास्ट बंधी हुई बिटवीन the piles ढेरों के बीच में, यानी चट्टानों के बीच में। The polers ran along the sides polers जो नाव चलाने वाले हैं रेन या फिर वो जो उन्हीं के लिए चप्पुओं के लिए ही आया है, पैडल जो है उन्हीं के लिए भी, उनके लिए भी ये शब्द आया होगा, या फिर जो लोग हैं नाव चलाने वाले उनके लिए भी आ सकता है। रेन अलोंग द साइड्स, तो साइड्स पर वो दौड़ रहे थे, boat sides of the boat यानी नाव के। Glancing over their shoulders, glancing means देखते हुए, ओवर their shoulders अपने कंधों के ऊपर, at the end of the day's journey, at the end means अंत में, ऑफ the days journey दिन की यात्रा के। They would have preferred वो ज़्यादा पसंद करते, टू स्पेंड बिताना, the night रात को, समवेयर एल्स और कहीं, then बजाय, ऑन this lagoon इस लेगून के, ऑफ वियर्ड आस्पेक्ट जो कि वियर्ड माने डरावना, आस्पेक्ट होती है शक्ल, जो जिसकी शक्ल ही डरावनी थी, देखने में ही डरावना था। एंड घोस्टली रेप्यूटेशन, घोस्ट भूत होते हैं तो घोस्टली माने भूतों वाली रेप्यूटेशन नाम के, यानी इसकी जो ख्याति थी ऐसी थी कि इस पर भूत रहते हैं इस लेगून पर। मोर ओवर इसके अलावा दे डिसलाइक्ड वो ना पसंद करते थे अरसद, अरसद को फर्स्ट पहली बार एज अ स्ट्रेंजर एक अजनबी के रूप में, एंड ऑल्सो और फिर because क्योंकि ही वो व्यक्ति हु रिपेयर्स जो कि सुधार करता है अ रुइंड हाउस एक टूटे फूटे घर को, एंड ड्वेल्स इन it और उसमें रहता है, प्रोक्लेम्स दावा करता है दैट के ही is not afraid वो नहीं डरता टू लिव रहने से एमंगस द स्पिरिट्स भूतों के बीच में that haunt जो कि आती रहती हैं the places इन जगहों पर एबेंडेंट जिन्हें छोड़ दिया गया है बाय मैनकाइंड इंसानों के द्वारा। सच अ मैन <coughs> ऐसा एक आदमी can disturb वो ख़राब कर सकता है द कोर्स ऑफ फेट भाग्य का रास्ता बाय ग्लांसेस अपनी नज़रों से और वर्ड्स या फिर अपने शब्दों से। वाइल जबकि हिज उसके फेमिलियर परिचित गोस्ट भूत आर नॉट इजी आसान नहीं होते टू प्रोपिशिएट मतलब कि तुष्ट करना, उनको राजी करना, उनको मनाना, बाय कैजुअल वेफेयरर, कैजुअल यानी जो सामान्य है, वेफेयरर ओझा, तो जो सामान्य भूत उतारने वाले लोग हैं उनके लिए ये इन भूतों को तुष्ट करना या उनको भगाना, उनको शांत करना आसान नहीं होता, क्योंकि अपॉन हुम उनके ऊपर दे लॉन्ग उनकी इच्छा होती है to wreak the malice. Wreak का मतलब होता है बदला लेना, मेलिस होती है जेलसी ईर्ष्या ऑफ their human master अपने इंसानी मालिक की। तो उनका इंसानी मालिक क्योंकि उनके, उनको परेशान करता है और इस बात का बदला वो उस ओझा से लेते हैं। तो इसलिए ऐसे भूतों को भगाना आसान नहीं होता। वाइट मैन जो गोरे लोग हैं केयर not परवाह नहीं करते फॉर सच थिंग्स ऐसी चीज़ों की। बीइंग अनबिलीवर्स क्योंकि वो विश्वास नहीं करते and in league with the father of evil और साथ ही ये क्या होता है कि ये जो गोरे लोग हैं इन लीग वो मिले हुए होते हैं। उनका संगठन होता है with the father of evil बुराई के पिता के साथ, भूतों के पिता के साथ who leads them जो उनको ले जाता है अनहार्म्ड बिना हानि के थ्रू the invisible dangers यानी जो इनविजिबल माने अदृश्य डेंजर्स खतरे हैं ऑफ this world इस संसार के। तो जो गोरे लोग हैं, उन्होंने क्या काम कर रखा है कि उन्होंने तो फादर ऑफ ईविल बुराई के पिता से ही अपनी साठगांठ कर रखी है और जो बुराई का पिता है, इन सारे भूत पिशाचों का पिता है, वो इन, उनको इस संसार के पार ले जाता है बिना किसी नुकसान के। टू the warnings यानी चेतावनियों के प्रति वार्निंग होते हैं चेतावनी ऑफ the righteous भले लोगों की, भले लोगों की चेतावनियों को दे अपोज वो विरोध करते हैं एन ऑफेंसिव प्रिटेंस एक ऑफेंसिव माने बुरा लगने वाला प्रिटेंस बहाना ऑफ डिसबिलीफ यानी अविश्वास का। What is there to be done तो क्या करना है? यानी अगर कोई उनसे कहे कि भाई भूत हैं वहाँ तो सावधान रहना तो वो कहते हैं हम तो विश्वास ही नहीं करते, क्या करना है? जबकि उनकी साठ गांठ तो भूतों के पिता से है, इसलिए वो नहीं डरते जो गोरे लोग हैं। तो ये एक तरीके से सटायर भी है। सो, इसलिए they thought उन्होंने सोचा थ्रोइंग their boat अपना वेट थ्रोइंग their weight अपना वजन डालते हुए ऑन the end अंत की ओर पीछे की ओर ऑफ their long poles अपने लंबे पोल्स पर जो लट्ठे हैं जो चप्पू हैं उन पर। The big canoe जो बड़ी नाव थी ग्लाइडेड ऑन तैरती गई स्विफ्टली तेजी से नॉइजलेसली बिना आवाज़ किए शांति से एंड स्मूथली और बड़ी चिकने तरीके से आराम से टुवर्ड्स अरसट्स क्लियरिंग अरसट के घर की ओर टिल क्लियरिंग का मतलब मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ जहाँ पर के पेड़ों को काट कर सफाई की जाती है और वहाँ पर खेती की जाती है तो उसको क्लियरिंग बोलते हैं। तो अरसद के हम क्लियरिंग को घर ही बोलेंगे, अरसद के घर की ओर, टिल जब तक कि in a great rattling of poles, rattling means शोर, आवाज़, ऑफ पोल्स चप्पुओं की, थ्रोन डाउन जिन्हें के डाला गया, एंड the loud murmurs और जोर की आवाज़ ऑफ अल्लाह बी प्रेज्ड। तो अल्लाह बी प्रेज्ड इसको शायद इंशा अल्लाह बोलते हैं, यानी भगवान की तारीफ, तो इंशा अल्लाह। It came with a gentle knock, तो it came ये पहुँची, जो नाव थी वो पहुँची with a gentle knock, gentle माने हल्का सा, नॉक टकराकर, अगेंस्ट किससे टकराई, the crooked piles. Crooked होते हैं, एक तो होता है सीधा सीधा और एक होता है टेढ़ा मेढ़ा, तो क्रुक्ड माने टेढ़ा मेढ़ा। पाइल्स ढेर, बिलो the house घर के नीचे, तो ये चट्टाने होंगी टेढ़ी मेढ़ी, तो उनसे हल्की सी नाव टकराई और वहाँ पहुँच गई। The boatman जो नाव में सवार लोग थे, विद अपलिफ्टेड फेसेस उठे हुए चेहरों के साथ, शाउटेड चिल्लाए, डिस्कॉर्डेंटली। डिस्कॉर्डेंटली होती है ऊँची नीची आवाज़ें होती हैं, एक जैसी नहीं होती, लयबद्ध नहीं होती, तो लयहीन आवाज़ों में चिल्लाए, अरसद ओ अरसद, नोबडी केम कोई नहीं आया। The white man गोरा आदमी, बिगेन टू क्लाइंब चढ़ने लगा, the rude ladder, rude माने टूटी फूटी सी लैडर सीढ़ी, giving access to the bamboo जो कि मतलब बम्बू, एक्सेस माने पहुँच होती है, giving access to the bamboo platform जो कि बम्बू प्लेटफॉर्म तक, प्लेटफॉर्म होता है चबूतरा, बम्बू होते हैं बाँस, तो जो कि बाँस के चबूतरे तक पहुँच रही थी, बिफोर the house घर के सामने। द जरेगन ये होता है मालिक, ये जो शब्द हैं जरेगन ये इंडोनेशियन वर्ड है, इंडोनेशियन भाषा का वहाँ का शब्द है, तो उसका मतलब होता है मालिक। ऑफ the boat नाव का, ए सैड सल्कीली वो मतलब गुस्से से, उदासी से, अनमने ढंग से बोला। We will cook हम पकाएँगे, इन the सैम्पन, संपन ये चाइनीज चीनी जो नाव होती है, चीन की नाव वो होती है, तो हम अपनी नाव में ही पकाएँगे, एंड स्लीप और सोएँगे ऑन the water पानी में ही। यानी ये लोग नाव से उतरकर जाने को तैयार नहीं हैं और उनका कहना है कि हम तो भाई यहीं नाव में रहेंगे, यहीं पकाएँगे और यहीं सोएँगे और तुम चाहो तो जाओ। जो वाइट मैन है वो तो उधर चल दिया, लेकिन बाकी लोग उधर नहीं गए।
पास माई ब्लैंकेट्स मेरे कंबल दे दो एंड द बास्केट और मेरी टोकरी दे दो सैड द वाइट मैन गोरे आदमी ने कहा कर्टली माने संक्षेप में ब्रीफली ही नेल्ट वो झुका ऑन the edge किनारे पर ऑफ़ द प्लेटफॉर्म चबूतरे के टू रिसीव प्राप्त करने के लिए द बंडल गठरी को। देन तब द बोट शोव्ड ऑफ़ मतलब कि शोव ऑफ़ का मतलब होता है किनारे से दूर चली गई। उसको उसका सामान देने के बाद जो नाव थी वो किनारे से दूर चली गई। एंड द वाइट मैन और गोरा आदमी स्टैंडिंग अप खड़े होकर कन्फ्रंटेड अड़सठ कन्फ्रंट माने सामने खड़े होना, उसका सामना हुआ अड़सठ से हु हैड कम आउट जो कि बाहर आ गया था थ्रू द लो डोर छोटे दरवाजे से ऑफ़ हिज हट अपनी कुटिया के, अपनी झोंपड़ी के। He was वो था अ यंग मैन एक युवा पावरफुल शक्तिशाली विद ब्रॉड चेस्ट चौड़ी छाती वाला एंड मस्कुलर आर्म्स और मांसपेशियों वाली भुजाओं वाला, यानी मज़बूत भुजाओं वाला। He had nothing on उसने कुछ नहीं पहना हुआ था बट सिवाय his Sarong. Sarong एक ड्रेस होती है जिसमें एक ही कपड़ा होता है, जैसे कि लुंगी आप कह सकते हैं अपनी लुंगी के अलावा। His head उसका सिर वॉज़ बेयर नंगा था। His big उसकी बड़ी सॉफ्ट नर्म आईज आँखें स्टेयर्ड घूर रही थी ईगरली उत्सुकता से एट द वाइट मैन गोरे आदमी को। बट his voice लेकिन उसकी आवाज़ एंड डेमीनर और उसका व्यवहार वर कंपोज्ड शांत थे, सधे हुए थे, यानी बैलेंस्ड थे। एज ही आस्क्ड जब उसने पूछा विदाउट एनी वर्ड्स बिना किसी शब्द के ऑफ़ ग्रीटिंग प्रणाम के, न नमस्ते, न दुआ सलाम, बिना किसी ग्रीटिंग के उसने पूछा हैव यू मेडिसिन क्या तुम दवाई लाए हो? टुआन। तो इसको ये टुआन बोल रहा है, जो टुआन शब्द है उसका मतलब श्रीमान जी भी होता है, सर, रेस्पेक्ट से भरा हुआ एक शब्द है टुआन। तो ये गोरे आदमी को अड़सठ बोलता है टुआन। तो ये आपको याद रखना है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपसे पूछा जा सकता है कि वाइट मैन को, अभी वाइट मैन का कहीं नाम तो आया नहीं पूरी कहानी में जब से शुरू हुई है, तो अड़सठ उसको टुआन नाम से बुलाता है और पूछता है कि हैव यू मेडिसिन, क्या तुम दवाई लाए हो? <coughs> नो, नहीं, सैड द विजिटर, आने वाले ने, विजिटर ने कहा मैं नहीं लाया। In a startled tone, startled माने चौंकी हुई, नो नहीं लाया, नो वाई क्यों, इज़ देयर सिकनेस, क्या कोई बीमारी है इन द हाउस, घर में, क्या घर में कोई बीमार है?
एंटर एंड सी घुसो और देखो रिप्लाइड अड़सठ अड़सठ ने जवाब दिया। In the same calm manner same उसी काम शांति से भरे हुए मैनर तरीके से। एंड टर्निंग शॉर्ट राउंड और थोड़ा सा घूमते हुए पास्ड अगेन फिर से गुजरा थ्रू the small doorway उस छोटे से दरवाजे से द वाइट मैन गोरा आदमी ड्रॉपिंग his bundles अपना गठरी को गिराते हुए फॉलोड उसके पीछे पीछे चला। इन द डिम लाइट धुंधली रोशनी में ऑफ़ द ड्वेलिंग घर की ही मेड आउट उसने देखा ऑन अ काउच एक काउच पर या जो भी वहाँ पे बिछौना था एक बिछौने पर ऑफ़ बम्बूज बाँस के अ वुमन एक महिला को स्ट्रेस्ड लेटे हुए ऑन हर बैक पीठ के बल अंडर अ ब्रॉड शीट एक चौड़ी चादर के नीचे ऑफ़ रेड कॉटन क्लॉथ जो कि लाल रुई के कपड़े की बनी हुई थी। शी ले स्टिल वो शांत लेटी हुई थी एज if dead जैसे कि मरी हुई हो। बट लेकिन हर बिग आईज उसकी बड़ी आँखें वाइड ओपन चौड़ी खुली हुई थी ग्लिटर्ड चमक रही थी इन the gloom अंधेरे में स्टेयरिंग घूरती हुई अपवर्ड्स ऊपर की ओर at the slender rafters slender पतली रेफ्टर्स शहतीरें जिन पर की छत टिकी होती है रेफ्टर्स कहलाते हैं शहतीरें। पतली शहतीरों को घूरती हुई मोशनलेस गतिहीन एंड अनसीइंग और मतलब बिना कुछ देखे उसको कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, वो किसी को नहीं देख रही थी। She was वो थी इन अ हाई फीवर तेज बुखार में एंड एविडेंटली और स्पष्ट रूप से अनकॉन्शियस वो बेहोश थी। हर चीक्स उसके गाल वर थे संक, डूबे हुए स्लाइटली हल्के से पिचके हुए थे। हर लिप्स उसके होंठ वर पार्टली ओपन आंशिक रूप से खुले हुए थे। And on the young face और युवा चेहरे पर there was वहाँ पर था द ओमिनस मीन्स डरावना एंड फिक्स्ड और मतलब स्थिर एक्सप्रेशन अभिव्यक्ति। The absorbed डूबा हुआ कंटेम्पलेटिंग यानी विचार करता हुआ एक्सप्रेशन अभिव्यक्ति ऑफ़ द अनकॉन्शियस बेहोश व्यक्ति की who are going to die जो कि मरने वाले होते हैं। जो लोग मरने वाले होते हैं तो उनके चेहरे पर जो एक्सप्रेशन होता है, वो कुछ सोच रहे होते हैं, विचार कर रहे होते हैं, अपने आप में डूबे हुए होते हैं तो वही एक्सप्रेशन उस महिला के चेहरे पर था। The two man दोनों पुरुष स्टूड खड़े हुए थे लुकिंग डाउन देखते हुए एट हर उसको इन साइलेंस शांति से।
Has she been long ill क्या वो लंबे समय से बीमार है? आस्क्ड पूछा the traveller यात्री ने, जो आया था वाइट मैन उसने पूछा अड़सठ से कि क्या वो लंबे समय से बीमार है? I have not slept मैं नहीं सोया हूँ फॉर फाइव नाइट्स पाँच रातों से। आंसर्ड जवाब दिया द माले माले ने यानी कि अड़सठ ने। इन अ डेलिबरेट टोन एक सधी हुई आवाज़ में। एट फ़र्स्ट पहले तो she heard वो सुना करती थी वॉइसेस आवाज़ें कॉलिंग हर जो उसको बुला रही होती थी फ्रॉम the water पानी से। यानी उसको पानी से आती हुई आवाज़ें सुनाई देती थी एंड स्ट्रगल्ड और वो झगड़ती थी अगेंस्ट मी मुझसे who held हर जो कि उसको पकड़ लेता था। यानी उसको आवाज़ें सुनाई देती थी तो उस ओर भागती थी कि जैसे पानी में से कोई उसको आवाज़ दे रहा है, उस ओर भागती थी और अड़सठ उसको पकड़ लेता था तो वो उससे छूट कर भागती थी। स्ट्रगल्ड अगेंस्ट मी का मतलब हुआ वो मुझसे छूटती थी, यानी मुझसे लड़ती थी, मेरी पकड़ से छूटने की कोशिश करती थी। बट सिंस लेकिन जब से the sun of today rose आज का सूरज उगा she hears nothing उसने कुछ भी नहीं सुना है। She hears not me वो मुझे भी नहीं सुन रही है, यानी ना तो अब आज उसे पानी से आवाज़ें आती हुई सुनाई दे रही हैं और ना ही वो मेरी आवाज़ सुन रही है। She sees nothing उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। She sees not me me वो मुझे भी नहीं देख रही, मुझे भी नहीं देख रही। यानी रो रहा है वो व्यक्ति। ही रिमेन्ड साइलेंट वो शांत रहा फॉर अ मिनट एक मिनट तक। Then asked softly और फिर उसने धीरे से पूछा Tuan will she die Tuan क्या ये मर जाएगी? I fear so मुझे ऐसा ही लगता है सैड the white man गोरे आदमी ने कहा सोरोफुली दुख से भरकर। He had known वो जानता था अड़सठ को ईयर्स एगो सालों पहले इन अ फार कंट्री एक दूर देश में इन टाइम्स ऑफ़ ट्रबल परेशानी को दिनों में एंड डेंजर और ख़तरे के दिनों में वेन जबकि no friendship is to be despised कोई भी मित्रता नफ़रत के काबिल नहीं होती। यानी ज़रा सा भी किसी का सहारा मिल जाए तो व्यक्ति उससे दोस्ती कर लेता है। And since his Malay friend और सिंस जब से his Malay friend उसका माले का दोस्त, यानी अड़सठ हैड कम अनएक्सपेक्टेडली यानी आया था अनएक्सपेक्टेडली बिना किसी उम्मीद के टू ड्वेल रहने के लिए इन द हट इस झोंपड़ी में ऑन The Lagoon इस लेगून पर विद अ स्ट्रेंज वुमन एक अजीब, एक अजनबी औरत के साथ ही हैड स्लेप्ट वो सो चुका था मैनी टाइम्स बहुत बार देयर वहाँ पर इन his journeys अपनी यात्राओं के दौरान up and down the river नदी के ऊपर नीचे, यानी नदी के कभी बहाव की ओर, कभी इधर कभी उधर जब वो यात्रा करता था नदी में तो यहाँ पर रुकने के लिए आया करता था। कौन ये गोरा आदमी की बात हो रही है? तो ये वाइट मैन यहाँ आता रहता था। ही लाइक्ड वो पसंद करता था the man आदमी को who knew जो कि जानता था how to keep faith कि विश्वास को कैसे बनाकर रखा जाए इन काउंसिल सभा में एंड और how to fight और कैसे लड़ा जाए विदाउट फियर बिना डरे बाय the side यानी साथ ऑफ़ his white friend अपने गोरे दोस्त के। ही लाइक्ड हिम वो उसको पसंद करता था नॉट सो मच इतना ज़्यादा नहीं परहैप्स शायद एज अ मैन लाइक्स जितना कि एक मनुष्य पसंद करता है his favourite dog अपने प्रिय कुत्ते को बट स्टिल लेकिन फिर भी ही लाइक्ड हिम वो उसको पसंद करता था वेल एनफ काफ़ी टू हेल्प मदद करने के लिए एंड आस्क नो क्वेश्चंस और कोई सवाल न पूछने के लिए टू थिंक सोचने के लिए समटाइम्स कभी कभी वेगली ऐसे ही धुंधले रूप से, अस्पष्ट रूप से एंड हेजिली वेगली और हेजिली दोनों का एक ही मतलब होता है, अस्पष्ट रूप से। इन the midst बीच में ऑफ़ his own pursuits अपने खुद के मामलात के अबाउट बारे में द लोनली मैन इस अकेले आदमी के and the long haired woman और लंबे बालों वाली महिला के बारे में विद ऑडेशियस फेस जिसका के ऑडेशियस फेस था ऑडेशियस आप कह सकते हैं कि गर्व से भरा हुआ चेहरा था एंड ट्रिम्फेंट आइज़ और उसकी जीत से भरी हुई ट्रिम्फ होती है विजय, जीत विक्ट्री तो विक्टोरियस ट्रिम्फेंट का मतलब होता है तो ट्रिम्फेंट आइज़ यानी जीत से भरी हुई आँखें थी उस महिला की। Who lived together जो साथ में रहते थे हिडन छिपे हुए बाय the forest इन जंगलों में एलोन अकेले एंड फियर्ड और मतलब लोग उनसे डरते थे।
या फिर आप ये कह सकते हैं कि वो खुद डरते थे, वो डरते थे और अकेले रहते थे और डरते थे, क्योंकि अकेले रहना अपने आप में बहुत मुश्किल होता है। हालाँकि ये पति पत्नी दो लोग थे तो भी वो एलोन एंड फियर्ड लेखक ने कहा है कि अकेले और डरते हुए। The white man गोरा आदमी केम आउट बाहर आया ऑफ़ the हट झोंपड़ी से इन टाइम समय पर टू सी देखने के लिए the enormous Vishal conflagration conflagration वैसे तो भीषण अग्नि होती है, लेकिन यहाँ पर अग्नि नहीं है कॉन्फ्लेग्रेशन ऑफ़ सनसेट है। सनसेट जब होता है, शाम को सूरज ढलता है तो एकदम लाल लाल रोशनी छा जाती है ना आकाश में तो उसी को कॉन्फ्लेग्रेशन बोला है। तो उस विशाल लाल रोशनी को ऑफ़ सनसेट सूरज की पुट आउट जो कि बाहर निकल रही थी by the swift and stealthy shadows. Swift means Tej and stealthy जो चोरी चुपके से आने वाली शेडोज परछाइयाँ थीं दैट जो कि राइजिंग उठती हुई लाइक अ ब्लैक यानी एक काले एंड इम्पल्पेबल इम्पल्पेबल वो होता है जिसको आप छू नहीं सकते, पकड़ नहीं सकते। इम्पल्पेबल वेपर मीन्स वाष्प, काली और अदृश्य वाष्प के एबव ऊपर एबव the tree tops पेड़ों की चोटी के ऊपर स्प्रेड फैली हुई ओवर the haven यानी आकाश में एक्सटिंग्विशिंग बुझाती हुई the crimson glow crimson Lal glow चमक ऑफ़ फ्लोटिंग क्लाउड्स तैरते हुए बादलों की एंड और the red Lal brilliance चमक ऑफ़ डिपार्टिंग डे लाइट विदा लेती हुई दिन की रोशनी की, यानी धूप की। इन अ फ्यू मोमेंट्स कुछ ही पलों में ऑल the stars सभी सितारे केम आउट बाहर निकल आए एवं ऊपर the intense blackness यानी वो जो गहन अंधेरा था उसके ऑफ़ the earth धरती के एंड the great Lagoon और ये जो विशाल लेगून था ग्लीमिंग चमकने लगा सडनली अचानक with reflected lights reflected light जो परावर्तित होने वाली रोशनियाँ थीं रेजेम्बल्ड यानी इसके रिजेम्बल मतलब होता है टू बी सिमिलर समान होना, जो कि समान थी एन ओवल पैच ओवल अंडाकार पैच यानी जगह धब्बा होता है ऑफ़ नाइट स्काई रात के आसमान की फ्लंग डाउन जो कि नीचे फेंक दिया गया हो इनटू the hopeless यानी नाउमीद एंड एबिस्मल और काले नाइट रात में ऑफ़ the wilderness जंगल के। तो ये जो Lagoon था, Lagoon में क्या है, सितारों की रोशनी पड़ रही है। जो सितारे आकाश में चमक रहे हैं वो उस Lagoon में भी चमक रहे हैं। तो ऐसा लग रहा था कि एक ओवल पैच, एक अंडाकार पूरा टुकड़ा तोड़ के आकाश से नीचे फेंक दिया गया हो इस अंधेरे जंगल में। ऐसा लग रहा था क्योंकि पानी में सितारे चमक रहे थे। तो ये बहुत खूबसूरत तस्वीर है एक, इसको आप नोट कीजिएगा और अपनी क्रिटिकल एप्रिसिएशन में लिख दीजिएगा कितनी खूबसूरत तस्वीर है कि वो जो Lagoon है रात के समय ऐसा लग रहा है <coughs> क्योंकि उसमें सितारे चमक रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है जैसे आसमान ने कोई टुकड़ा तोड़ के फेंक दिया गया हो। An oval patch of night sky flung down, तो एक ओवल पैच यानी अंडाकार टुकड़ा ऑफ नाइट स्काई रात के आकाश का फ्लंग डाउन फेंक दिया गया हो। Into the hopeless and abysmal night of the wilderness, तो इस जंगल की होपलेस यानी नाउमीद एंड एबिस्मल नाइट अंधेरी काली रात में। The white man गोरा आदमी हैड सम सपर, उसने कुछ भोजन किया, सपर रात्रि का भोजन होता है, आउट ऑफ the basket अपनी टोकरी से, then तब कलेक्टिंग इकट्ठा करते हुए, अ फ्यू स्टिक्स कुछ लकड़ियाँ, that ले अबाउट जो कि पड़ी हुई थी, the platform उस चबूतरे पर, made up a small fire उसने थोड़ी सी आग जलाई, not for warmth गर्मी के लिए नहीं, बट बल्कि for the sake of the smoke धुआँ करने के लिए, for the sake of means खातिर करने के लिए या फिर तो धुएँ की खातिर या धुआँ करने के लिए, विच जो कि वुड कीप रखेगा ऑफ दूर the mosquitoes मच्छरों को। ही रैप्ड उसने लपेट लिया हिमसेल्फ अपने आप को इन the blankets कंबलों में, एंड सेट और बैठ गया विद his back अपनी पीठ टिकाकर अगेंस्ट the read wall. तो जो रीड बिंडोरी मैंने अभी आपको बताई थी, लकड़ियाँ जैसी होती हैं, घास होती है लंबी लंबी, बहुत लंबी घास होती है, तो उसकी, उसके तने मान लीजिए रीड बोलते हैं उनको, तो उनकी दीवार से पीठ टिका कर बैठ गया। वॉल ऑफ द हाउस, घर की जो दीवार थी वो रीढ़ की बनी हुई थी। स्मोकिंग धूम्रपान करते हुए, थॉटफुली विचार करते हुए, तो विचार करते करते वो धूम्रपान भी करता जा रहा था और सोचता जा रहा था। अड़सठ केम, अड़सठ आया, थ्रू the doorway दरवाजे से, विद नॉइजलेस स्टेप्स बिना आवाज़ किए कदम रखते हुए, बिना शोर के कदम रखते हुए, and squatted down by the fire. Squatted down मतलब बैठ गया, उकड़ू बैठ गया, बाय the fire आग के पास। The white man गोरा आदमी, मूव्ड उसने हिलाई, his out stretched legs अपनी फैली हुई टांगें, अ लिटिल थोड़ी सी।
She breathes, वो सांस ले रही है। सैड अरसट, अरसट ने कहा, इन अ लो वॉइस, एक धीमी आवाज़ में, एंटिसिपेटिंग, उम्मीद करते हुए, द एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, जो कि अब सवाल उससे होने वाला था। She breathes, वो सांस ले रही है, एंड बर्न्स, और जल रही है, एज if, मानो कि विद अ ग्रेट फायर, एक बड़ी आग में जल रही हो। She speaks not, वो नहीं बोल रही है। She hears not, वो सुन भी नहीं रही है। एंड बर्न्स, और वो जल रही है। ही पॉज्ड, वो रुका, फॉर अ मोमेंट, एक पल के लिए। Then asked, फिर पूछा, इन अ क्वाइट, एक शांत, इनक्यूरियस टोन, क्यूरियस होती है उत्सुकता से भरी हुई, इनक्यूरियस जिसमें उत्सुकता नहीं है, तो वो एक उत्सुकता विहीन लहजे में उसने पूछा, टुआन will she die, टुआन क्या वो मर जाएगी? द वाइट मैन मूव्ड, गोरे आदमी ने हिलाया, his shoulder, अपना कंधा, अनईजीली, बेचैनी से, एंड मटर्ड, और बुदबुदाया, इन अ हेजिटेटिंग मैनर, एक झिझकते हुए तरीके से, if such is her fate, अगर उसका ऐसा ही भाग्य है। नो टुआन, नहीं टुआन, सैड अरसट, अरसट ने कहा, कामली, शांति से, if such is my fate, अगर ऐसा मेरा भाग्य है, यानी अगर वो मरती है तो उसका दुर्भाग्य नहीं है, बल्कि ये मेरा दुर्भाग्य है। I hear, मैं सुन रहा हूँ, आई सी, मैं देख रहा हूँ, I wait, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, I remember, मैं याद कर रहा हूँ। टुआन, do you remember, क्या तुमको याद है, द ओल्ड डेज, पुराने दिन। Do you remember my brother, क्या तुम्हें मेरा भाई याद है? यस, हाँ, सैड द वाइट मैन, गोरे आदमी ने कहा। द माले रोज, माले यानी अड़सठ के लिए कहा है, रोज उठा, सडनली, अचानक, एंड वेंट इन, और अंदर गया। द अदर, दूसरा, सिटिंग स्टिल, शांति से बैठा हुआ, आउटसाइड, बाहर, could hear, सुन सकता था, द वॉइस, आवाज़, इन द हट, झोपड़ी में। अड़सठ सैड, अड़सठ कह रहा था, हियर मी, मुझे सुनो, मेरी बात सुनो, स्पीक, बोलो। His words, उसके शब्द, वर सक्सीडेड, सक्सीड माने पीछे होना, तो उसके शब्दों के बाद क्या हुआ, बाय अ कंप्लीट साइलेंस, एक पूरी शांति। यानी वो कह रहा था कि सुनो मेरी बात सुनो, मुझसे बोलो, तो उसके इन शब्दों के बाद पूरी शांति रही। ओ डायमिलीन, तो ये आपको नाम याद रखना है कि अड़सठ की जो पत्नी मरने जा रही है, मर रही है, उसका नाम है डायमिलीन।
एक एक करके कैरेक्टर्स से आप मिल रहे हैं तो ये अब इस करेक्टर से आप मिल तो चुके हैं, लेकिन आपको नाम नहीं मालूम था तो पहली बार यहाँ नाम बताया गया है अड़सठ की पत्नी का। डायमलिन उसका नाम है, नोट कर लीजिएगा। ओ डायमलिन ही क्राइड वो चिल्लाया सडनली अचानक। आफ्टर that cry उस चीख के बाद there was a deep sigh एक गहरी सांस उसने ली, गहरी आह उसने भरी। अरसट केम आउट अरसट बाहर आया एंड सेंक डाउन अगेन और फिर से डूब गया इन his old place अपनी पुराने स्थान में। दे सेट वो बैठे रहे इन साइलेंस शांति से बिफोर the fire आग के सामने। There was no sound कोई आवाज़ नहीं थी विद इन the house घर के अंदर। And there was no sound कोई आवाज़ नहीं थी नियर देम उनके पास। बट फार अवे लेकिन कहीं दूर ऑन The Lagoon lagoon पर they could hear वो सुन सकते थे the voices आवाज़ें ऑफ़ the boatman यानी नाविकों की रिंगिंग यानी गूंजती हुई फिटफुल पागलपन से एंड डिस्टिंक्ट और स्पष्ट सुनाई देती हुई ऑन the काम वाटर शांत पानी के ऊपर। The fire आग इन the बोज बोज यानी कि वही नाव का आगे का भाग, नाव के आगे के भाग में ऑफ़ the संपन। संपन वही नाव, चाइनीज़ नाव जिसमें कि ये लोग यात्रा कर रहे हैं। उसके अगले भाग में आग शोन चमक रही थी फेंटली, धुंधले तरीके से इन the distance. दूर विद अ हेजी हेजी माने धुंधला, रेड लाल ग्लो चमक। तो धुंधली लाल चमक के साथ वो दिखाई दे रही थी आवाज़। Then तब it died out, ये बुझ गई, यानी जो आग जल रही थी वो बुझ गई। The voices आवाज़ें सीज्ड रुक गईं। The land ज़मीन एंड द वाटर और पानी स्लेप्ट सो गए। इनविजिबल अदृश्य अनस्टिरिंग बिना हिले एंड म्यूट और चुपचाप। It was ये था एज दो मानो के there had been nothing left कुछ भी नहीं बचा हो इन द वर्ल्ड संसार में बट सिवाय the glitter चमक के ऑफ़ स्टार्स सितारों की स्ट्रीमिंग तैरती हुई सीजलेस बिना रुके एंड when और व्यर्थ बेकार थ्रू the black stillness काली शांति में ऑफ़ the night रात की।
The white man गोरे आदमी ने गेज्ड निहारा स्ट्रेट सीधे बिफोर हिम अपने सामने इनटू द डार्कनेस अंधेरे में विद वाइड ओपन आईज चौड़ी खुली हुई आँखों से द फियर डर एंड फैसिनेशन और कल्पना द इंस्पिरेशन प्रेरणा एंड द वंडर और आश्चर्य ऑफ डेथ मौत का ऑफ डेथ मौत का नियर जो कि पास में थी अनअवॉइडेबल जिसे बचा नहीं जा सकता था एंड अनसीन और अनदेखी सूद वो राहत दे रही थी, सांत्वना दे रही थी द अनरेस्ट बेचैनी को ऑफ हिज रेस उसकी प्रजाति के एंड स्टर्ड और हिला रही थी बे, बेचैन कर रही थी the most indistinct the most सबसे ज़्यादा डिस्टिंक्ट होते हैं स्पष्ट और इनडिस्टिंक्ट होते हैं अस्पष्ट। द मोस्ट सबसे ज़्यादा इंटीमेट घनिष्ठ ऑफ हिज थॉट्स उसके विचारों को। तो यहाँ जो मौत है, उसकी पत्नी की, अड़सठ की पत्नी की मौत हो रही है, उनके सामने हो रही है, उनके पास है अनअवॉइडेबल है, वो उस मौत को नहीं रोक सकते अनसीन है, मौत दिखाई नहीं दे रही है, आ तो रही है, मौत मर रही है पत्नी, लेकिन मौत को किसी ने देखा तो है नहीं कोई, वो ऐसी चीज़ तो है नहीं जो दिखाई दे किसी को। तो इस दृश्य से जो वाइट मैन है उसके अंदर बहुत सारे विचार, इंटीमेट, बड़े घनिष्ठ विचार, अस्पष्ट विचार उसके अंदर पैदा हो रहे हैं। स्टर माने जगाना, जगा रही है ये मौत, स्टर कर रही है यानी जगा रही है बहुत सारे विचारों को। द एवर रेडी यानी हमेशा रहने वाला, हमेशा तैयार रहने वाला, सस्पिशन संदेह, ऑफ ईविल बुराई का, द नोइंग सस्पिशन, नोइंग माने दांत किटकिटाता हुआ, सस्पिशन संदेह, दैट जो कि लर्क्स छिपा रहता है, झांकता रहता है, इन आर हार्ट्स हमारे दिलों में, फ्लोड आउट बहने लगा, इनटू द स्टिलनेस शांति में, अराउंड हिम उसके चारों ओर, इनटू द स्टिलनेस उस शांति में जो कि प्रोफाउंड गहरी थी, एंड डम, डम जो बोल नहीं सकती, मौन थी, एंड मेड इट अपियर और इसको बना रही थी अनट्रस्टवर्दी। ट्रस्टवर्दी होता है भरोसे के लायक और अनट्रस्टवर्दी जो भरोसे के लायक नहीं है, एंड इनफेमस, इनफेमस होता है कुख्यात, लाइक जैसे कि द प्लेसिड शांत एंड इम्पेनिट्रेबल, पेनिट्रेट जिसके पार देखा जा सकता है और इम्पेनिट्रेबल जिसके पार नहीं देखा जा सकता यानी अपेक।
ट्रांसपेरेंट और अपेक तो जो अपेक होता है वो इम्पेनिट्रेबल मास्क पर्दा of an unjustifiable violence unjustifiable यानी जो न्याय संगत नहीं है वॉयलेंस हिंसा। In that fleet in that fleeting fleeting यानी गुजरती हुई एंड पावरफुल और ताकतवर डिस्टर्बेंस कोलाहल में ऑफ़ his being उसके खुद के होने के द अर्थ धरती ने एनफोल्डेड समेट रखा था इन the starlight तारों की रोशनी में पीस शांति बिकेम बन गई अ शेडोई कंट्री शेडोई यानी परछाइयों वाला कंट्री देश of inhuman strife inhuman human होता है मानवीय इनह्यूमन अमानवीय स्ट्राइफ संघर्ष का। अ बैटल फ़ील्ड एक युद्ध का मैदान ऑफ़ फैंटम्स भूतों का टेरिबल भयानक एंड चार्मिंग और आकर्षक। ऑगस्ट अच्छे और इग्नोबल बुरे। स्ट्रगलिंग संघर्ष करते हुए आर्डेंटली पूरी कोशिश के साथ फॉर the possession प्राप्त करने के लिए ऑफ़ आर हमारे हेल्पलेस असहाय हार्ट्स हृदयों को। तो ये एक संघर्ष हमेशा चलता रहता है अच्छाई और बुराई के बीच हमारे हृदय को प्राप्त करने के लिए। एन एक अनक्वाइट अशांत एंड मिस्टीरियस और रहस्यमयी कंट्री देश ऑफ़ अन इनएक्सटिंग्विशेबल एक्सटिंग्विश माने बुझाना, शांत करना एक्सटिंग्विशेबल जिसे बुझाया जा सकता है इनएक्सटिंग्विशेबल जिन्हें कभी नहीं बुझाया जा सकता, ऐसी डिज़ायर्स इच्छाएँ एंड फियर्स और ऐसे भय। तो ये इस तरीके का माहौल वहाँ पर क्रिएट हो गया था। ए एक प्लेंटिव शिकायती मरमर बड़बड़ाहट रोज़ पैदा हुई इन द नाइट रात में। अमरमर एक बड़बड़ाहट सैडनिंग दुखी करने वाली एंड स्टार्टलिंग और चौंकाने वाली एज if मानो के द ग्रेट सॉलिट्यूड ये जो महान एकांत है ऑफ़ सराउंडिंग वुड्स चारों तरफ़ से घिरे हुए जंगलों का हैड ट्राइड उसने कोशिश की हो टू विस्पर फुसफुसाने की इनटू his year उसके कानों में द विजडम बुद्धिमानी ऑफ़ their immense अपने विशाल एंड लोफ्टी और ऊँचे इनडिफरेंस यानी उपेक्षा की।
साउंड्स आवाज़ें हेजिटेटिंग झिझकती हुई एंड वेग और अस्पष्ट फ्लोटेड तैर रही थी इन the air हवा में राउंड हिम उसके चारों ओर। शेप्ड देमसेल्व्स उन आवाज़ों ने शेप्ड माने बना लिया देमसेल्व्स अपने आप को स्लोली धीरे धीरे इनटू वर्ड्स शब्दों में। एंड और एट लास्ट अंत में फ्लोड तैरने लगा। ऑन फ्लोड ऑन जेंटली आराम से इन अ मरमरिंग स्ट्रीम एक बड़बड़ाती हुई धारा में ऑफ़ सॉफ्ट नर्म एंड मोनोटोनस और उदास सेंटेंसेस वाक्यों में। ही स्टर्ड वो हिलने लगा लाइक अ मैन एक आदमी की तरह वेकिंग अप जो जग रहा हो एंड चेंज्ड और उसने बदली his position अपनी स्थिति स्लाइटली धीरे से। अड़सठ मोशनलेस बिना हिले एंड शेडोही और एक परछाई की तरह सिटिंग बैठा हुआ विद बोर्ड हेड सिर झुकाए हुए अंडर the stars सितारों के नीचे वॉज़ स्पीकिंग बोल रहा था इन अ लो एक धीमी एंड ड्रीमी टोन और सपनों से भरी हुई आवाज़ में। फॉर क्योंकि where can we lay down हम कहाँ रख सकते हैं? The heaviness वज़न ऑफ़ आर ट्रबल अपनी परेशानियों का बट सिवाय इन अ फ्रेंड्स हार्ट एक दोस्त के दिल के। अ मैन एक आदमी को मस्ट स्पीक बोलना चाहिए ऑफ़ लव युद्ध के बारे में एंड ऑफ़ ऑफ़ वॉर युद्ध के बारे में एंड ऑफ़ लव प्यार के बारे में। यू तुम Tuan know what war is तुम जानते हो कि युद्ध क्या होता है। एंड you have seen और तुमने देखा है मी मुझको इन टाइम ऑफ़ डेंजर खतरे के समय में सीख तलाश करते हुए डेथ मौत को <clears throat> as जैसे कि अदर मैन दूसरे लोग सीख तलाश करते हैं लाइफ ज़िंदगी को। अ राइटिंग लिखा हुआ मे बी लॉस्ट खो सकता है। अ लाई एक झूठ मे बी रिटर्न लिखा जा सकता है। बट लेकिन वॉट जो the I has seen आँखों ने देखा है। <coughs> Is truth वो सच होता है एंड रिमेन्स और बना रहता है इन the mind दिमाग में। I remember मुझे याद है सैड the white man गोरे आदमी ने कहा क्वाइटली चुपचाप, धीरे से। अड़सठ वेंट ऑन अड़सठ बोलता गया विद मोर्नफुल दुख से भरे हुए कंपोजर यानी स्वर में।
Therefore इसलिए I shall speak मैं बोलूँगा टू you तुमसे ऑफ़ लव प्यार के बारे में। स्पीक इन द नाइट रात में बोलूँगा। Speak before both night and love यानी ये जो रात है और प्यार है आर गॉन ये चले जाएँ, उससे पहले बोलूँगा। स्पीक बिफोर यानी पहले बोलूँगा। Both night and love are gone इससे पहले कि ये रात और मेरा प्यार चला जाए। And the eye of day और दिन की जो आँख है, दिन की आँख क्या है? सूरज। लुक्स अपॉन देखे माई सोरो मेरे दुख को एंड my shame और मेरी शर्म को। अपॉन my black and face मेरे काले चेहरे के ऊपर। Upon my burnt up heart मेरे जले हुए दिल के ऊपर। यानी कुछ ऐसा है जो उसके दिल में जल रहा है, कुछ ऐसा है जिसके लिए वो शर्मिंदा है, कुछ ऐसा है जिसके लिए वो दुखी है तो उन सब के बारे में आज वो बोलना चाहता है सूरज उगने से पहले, सुबह का सूरज उगने से पहले। तो यहाँ आप ये चीज़ नोट कीजिएगा कि वो शर्मिंदा है, वो दुखी है, उसका दिल जल रहा है। लेकिन क्यों जल रहा है, ये आगे आने वाला है, वहाँ मैं आपको बताऊँगी, फिर आप उसे मार्क करेंगे। अभी आप इसको मार्क कर लीजिए कि उसका दिल जल रहा है, वो शर्मिंदा है। अ साई, एक आह, शॉर्ट, छोटी एंड फेंट और धुंधली marked an almost imperceptible pause. Marked यानी जो कि थी एन ऑलमोस्ट एक लगभग इम्परसेप्टिबल परसेप्शन होता है देखना। परसेप्टिबल जिसको देखा जा सकता है और इम्परसेप्टिबल जिसको नहीं देखा जा सकता। पॉज मीन्स रुकावट। तो वो इतनी देर के लिए रुका जो कि पता भी ना चले। Marked an almost imperceptible pause तो थोड़ी देर के लिए वो रुका। एंड then और फिर his words उसके शब्द फ्लोट ऑन तैरते गए। विदाउट अ स्टर बिना उकसाए विदाउट अ जेस्चर बिना किसी हाव भाव के, वो अब बोलता चला गया। <coughs> अब ये कहानी फ्लैशबैक में जा रही है कि क्या हुआ था पास्ट की बात अब वो सुना रहा है। After the time of trouble after इसके बाद जबकि द टाइम समय ऑफ़ ट्रबल परेशानी का एंड वॉर और युद्ध का वॉज़ ओवर समाप्त हो गया एंड you went away और तुम चले गए फ्रॉम my country मेरे देश से इन द परस्यूट ऑफ़ पीछा करते हुए your desire अपनी इच्छाओं का, यानी अपनी इच्छाएँ पूरी करने के लिए तुम मेरे देश से चले गए।
Which we जो कि हम मैन ऑफ़ आइलैंड्स द्वीपों पर रहने वाले लोग कैन not understand नहीं समझ सकते। यानी आपकी लोगों की जो इच्छाएँ होती हैं, खासकर गोरे लोगों की तो द्वीपों पर रहने वाले हम लोग नहीं समझ सकते। आई एंड my brother मैं और मेरा भाई बिकेम अगेन फिर से बन गए। एज we had been जैसे कि हम हुआ करते थे बिफोर पहले। The sword bearers यानी तलवार रखने वाले, संभालने वाले ऑफ़ the ruler राजा के। You know तुम जानते हो we were हम थे मैन ऑफ़ फैमिली अच्छे परिवार के लोग belonging to the ruling class belonging यानी हम संबंध रखते थे टू the ruling class जो uh, शासन करने वाली रेस यानी प्रजाति है। एंड मोर फिट और ज़्यादा चुस्त थे देन एनी किसी और से to carry on our right shoulder अपने सीधे कंधे पर ले जाने के लिए the emblem Prateek of power शक्ति का। And in the time of prosperity और प्रॉस्पेरिटी होती है समृद्धि। समृद्धि के समय में सी डेंड्रिंग शोड अस फेवर तो सी डेंड्रिंग ने हमको, हमारे ऊपर कृपा दिखाई, यानी रूलर है, उसने कृपा दिखाई हमारे ऊपर। एज we जैसे कि हमने इन टाइम ऑफ़ सोरो यानी परेशानी के समय में हैड शोड टू हिम उसको दिखाई थी। The faithfulness faithfulness वफादारी ऑफ़ आर करेज अपने साहस की। It was ये था अ टाइम ऑफ़ पीस शांति का समय। अ टाइम एक समय ऑफ़ डियर हंट्स यानी हिरणों का शिकार करने का एंड कॉक फाइट्स और मुर्गे लड़ाने का। ऑफ़ आइडल टॉक्स फालतू की बातें करने का, गपशप हाँकने का एंड फुलिश स्क्वेबल्स और बेवकूफ़ी के लड़ाई झगड़े करने का। स्क्वेबल्स लड़ाई झगड़े होते हैं, फुलिश बेवकूफ़ी के। बिटवीन मैन यानी उन लोगों के बीच हुज वैलीज जिनके पेट आर फुल भरे हुए हैं एंड वेपन्स और जिनके शस्त्रों में आर रस्टी जंग लगा हुआ है, रस्ट जंग होता है तो जिनके वेपन्स are rusty यानी जिनके हथियारों में जंग लग जाता है। तो शांति के दिनों में क्योंकि हथियार यूज़ नहीं होते तो उनमें जंग लग जाता है। बट लेकिन the sower, सो माने बीज बोना होता है तो बीज बोने वाला किसान वॉच्ड देखता था the young छोटे छोटे <coughs> राइस शूट्स राइस मीन्स चावल, शूट माने जो कुल्ले निकलते हैं। चावल बोया जाता है तो उसमें से जो कुल्ले निकलते हैं, छोटे से पौधे निकलते हैं, उनको देखता था ग्रो अप बढ़ते हुए विदाउट फियर बिना भय के। तो शांति के दिनों में ये सारे काम होते हैं, लोग शिकार करते हैं, फालतू की बातें करते हैं, उनके हथियारों को जंग लग जाता है, किसान अपने यानी खेतों को देखते हैं, उनमें चावल उगते हुए देखते हैं विदाउट फियर बिना डरे। एंड the traders और व्यापारी केम आते थे एंड वेंट और जाते थे। डिपार्टेड जब जाते थे तो लीन दुबले पतले एंड रिटर्न और वापस आते थे फैट मोटे। इनटू the river यानी इस नदी से होकर ऑफ़ पीस जो शांति की नदी है, शांति के समय की नदी है। <clears throat> दे ब्रॉट वो लाते थे न्यूज़ समाचार टू भी। ब्रॉट लाते थे लाइज झूठ एंड ट्रुथ और सच्चाई मिक्स टुगेदर साथ में मिलाकर। सो that ताकि नो मैन न्यू कोई भी आदमी नहीं जान पाता था when to rejoice कि कब वो खुश हो and when to be sorry और कब वो दुखी हो। We heard हम सुनते थे फ्रॉम दैम उनसे अबाउट you also तुम्हारे बारे में भी। They had seen you उन्होंने तुम्हें देखा था हियर यहाँ and had seen you there और उन्होंने तुम्हें वहाँ भी देखा था। एंड I was glad और मैं खुश था टू हियर सुनकर फॉर क्योंकि I remembered मुझे याद थे the stirring times परेशानी वाले दिन। एंड I always remembered और मैं हमेशा याद करता था यू तुमको Tuan till the time came जब तक कि वो समय नहीं आया वेन जब my eyes मेरी आँखें could see nothing कुछ भी नहीं देख पाती थीं इन the past अतीत का because क्योंकि they had looked उन्होंने देख लिया था अपॉन the one उसको who is dying जो मर रही है देयर वहाँ पर इन the house घर में। यानी फिर अचानक ये हुआ कि मैंने इसको देख लिया जो उसकी पत्नी है, उसके लिए कह रहा है <coughs> कि जब मैंने उसको देख लिया तो फिर मेरी आँखें कुछ और नहीं देख पाती थी। He stopped वो रुका टू एक्स <coughs> चिल्लाने के लिए इन एन इंटेंस विस्पर एक गहरी फुसफुसाहट में, ओ मारा बाहिया, ओ मारा बाहिया, ये एक मलाया एक्सप्रेशन है, मलाया लैंग्वेज की।
ये कुछ आपने नोट किए होंगे, मैंने बताए भी थे बीच में कि कुछ इसमें जो वर्ड्स हैं वो मलाया भाषा के हैं। मलाया द्वीप पे जो भाषा बोली जाती है। तो ये जो एक्सप्रेशन है, ये भी मलाया एक्सप्रेशन है, ओ मारा बाहिया, इसका मतलब है ओ कैलेमिटी, अरे बड़ी मुसीबत आ गई। Then went on, तब उसने जारी रखा, स्पीकिंग बोलना, अ लिटिल लाउडर थोड़ा ज़ोर से। There is no worse enemy, कोई भी ज़्यादा बुरा शत्रु नहीं है, एंड नो बेटर फ्रेंड, और कोई भी ज़्यादा बेहतर दोस्त नहीं है, then a brother, एक भाई से, टुआन फॉर क्योंकि वन ब्रदर एक भाई, नोज जानता है, अनदर दूसरे को, एंड और इन परफेक्ट नॉलेज पूर्ण ज्ञान में, is strength शक्ति है, फॉर गुड अच्छा करने की, और इविल या बुरा करने की। I loved मैं प्यार करता था, my brother मेरे भाई से। I went to him मैं उसके पास गया, एंड टोल्ड हिम और उसको बताया, दैट के I could see nothing मैं कुछ भी नहीं देख पा रहा था, बट वन फेस सिवाय एक चेहरे के, here nothing मैं कुछ भी नहीं सुन पा रहा था, बट वन वॉइस सिवाय एक आवाज़ के। He told me उसने मुझे बताया, ओपन your heart अपना दिल खोल दो, सो that ताकि she can see वो देख सके, what is in it कि इसमें क्या है, यानी अपने दिल की बात उस लड़की को बता दो, एंड वेट और इंतज़ार करो। पेशेंस धैर्य, is wisdom बुद्धिमानी है। इंची मेडा, इंची मेडा राजा की वाइफ है यानी रानी है, तो इंची मेडा मे डाई, इंची मेडा मर सकती है, क्योंकि जो लड़की जिससे प्यार करता है अड़सठ वो इंची मेडा की नौकरानी है। तो इंची मेडा मे डाई, इंची मेडा मर सकती है, और या फिर आर रूलर हमारा राजा, तो राजा की पत्नी है इंची मेडा, रानी है, और हमारा राजा मे थ्रो ऑफ दूर कर सकता है, his fear अपना डर, ऑफ अ वुमन एक औरत का। तो जो रूलर है राजा है वो अपनी रानी इंची मेडा से डरता है, और, और जो राजा जो रानी है उसकी नौकरानी है ये लड़की जिससे अड़सठ प्यार करता है और जो इस वक्त झोंपड़ी में मर मर रही है। तो अब वो कह रहा है कि इंची मेडा में डाई, उस अपनी नौकरानी के बिना इंची मेडा मर सकती है, और our ruler may throw off या फिर हमारा जो राजा है वो दूर कर सकता है his fear अपना डर ऑफ़ अ वुमन एक औरत का, यानी अपनी रानी से वो जो डरता है, वो डर उसका कभी दूर हो सकता है भविष्य में। आई वेटेड मैंने इंतज़ार किया you remember तुम्हें याद है द लेडी वो महिला विद the veiled face जिसके चेहरे पर पर्दा पड़ा रहता था टुआन एंड द फियर और डर ऑफ़ आर रूलर हमारे राजा का before her cunning and temper उसकी चालाकी के सामने एंड हर टेम्पर और उसके स्वभाव के सामने। एंड और इफ़ she wanted अगर वो चाहती थी या प्यार करती थी हर सर्वेंट अपनी नौकरानी से what could I do तो मैं क्या कर सकता था? बट लेकिन I fed मैंने मिटाई द हंगर भूख ऑफ़ my heart मेरे दिल की ऑन शॉर्ट ग्लांसेस छोटी छोटी नज़रों पर एंड और स्टील्थी वर्ड्स स्टील्थी माने चोरी से किए गए शब्दों पर, यानी कभी कभी उसको चोरी से देख लिया करता और कभी कभी चोरी से उससे बात कर लिया करता था। आई लॉइटर्ड लॉइटर माने घूमना। मैं घूमता रहता था ऑन the path रास्ते पर to the bath houses bath houses यानी स्नानागार जहाँ पर महिलाएँ नहाने जाती हैं, उन रास्तों पर घूमता रहता था। इन द डे टाइम दिन के समय एंड और वेन जब the sun Suraj had fallen चला जाता था बिहाइंड द फॉरेस्ट जंगल के पीछे आई क्रेप्ट अलोंग तो मैं रेंगता हुआ जाता था, चुपके से जाता था। The jasmine hedges jasmine चमेली के फूल होते हैं, बहुत खुशबूदार होते हैं तो उनकी झाड़ियों की ओर ऑफ़ the women's courtyard जो महिलाओं का आता था, महिलाओं का रहने का स्थान था, वहाँ पर मैं चमेली की झाड़ियों के तरफ़ चुपचाप जाता था। अनसीइंग अनसीइंग माने छुप कर बिना किसी के देखे। We spoke हम बोलते थे टू वन अनदर एक दूसरे से। Through the scent of flowers फूलों की महक के बीच। Through the veil of leaves पत्तियों के पर्दे के बीच। Through the blades of long grass लंबी घास के ब्लेड्स मीन्स तिनके ऑफ़ लॉन्ग ग्रास लंबी घास के तिनकों के बीच। That stood जो खड़े रहते थे स्टिल शांत।
बिफोर आवर लिप्स हमारे होठों के सामने। सो ग्रेट इतनी महान, इतनी बड़ी वॉज थी आर हमारी प्रूडेंस दूरदर्शिता। सो फेंट इतना धुंधला वॉज था द मर्मर फुसफुसाहट ऑफ आर ग्रेट लॉन्गिंग हमारी तीव्र इच्छाओं की। द टाइम समय पास्ट गुजर गया स्विफ्टली तेज़ी से एंड और देयर वर वहाँ पर थी विस्पर्स फुसफुसाहटें अमंगस्ट विमेन महिलाओं के बीच एंड आर एनिमीज और हमारे दुश्मन वॉच्ड देखते थे। माय ब्रदर वॉज ग्लूमी मेरा भाई उदास था and I began to think और मैं सोचने लगा ऑफ किलिंग मारने का एंड ऑफ फियर्स डेथ और भयानक मृत्यु का, यानी खुद को मारने का <coughs> मैं सोचने लगा। वी आर हम हैं ऑफ अ पीपल ऐसे लोग हु टेक जो कि ले लेते हैं व्हाट दे वांट जो भी वो चाहते हैं। लाइक you whites जैसे कि तुम गोरे लोग होते हो, जो भी चाहते हो उसको ले लेते हो। देयर इज़ अ टाइम एक समय होता है वेन जब अ मैन शुड फॉरगेट एक आदमी को भूल जानी चाहिए लॉयल्टी वफादारी एंड रेस्पेक्ट और सम्मान। माइट ताकत एंड अथॉरिटी और अधिकार आर गिवन दिए गए हैं टू रूलर्स राजाओं को बट लेकिन टू ऑल मैन हर आदमी को, सभी लोगों को इज़ गिवन दिया गया है लव प्यार एंड स्ट्रेंथ और ताकत एंड करेज और साहस। माय ब्रदर सेड मेरे भाई ने कहा यू शैल टेक हर <clears throat> तुम उसको ले जाओगे फ्रॉम देयर मिडस्ट उनके बीच में से। वी आर टू हम दो हैं हु आर लाइक वन जो कि एक जैसे ही हैं। एंड I answered और मैंने जवाब दिया लेट इट बी सून तो ऐसा जल्दी करो। फॉर क्योंकि आई फाइंड नो वार्मथ मुझे बिल्कुल भी गर्माहट महसूस नहीं होती। इन सनलाइट धूप में दैट डज नॉट शाइन जो कि नहीं चमकती अपॉन हर उसके ऊपर। आर टाइम केम हमारा समय आया जब द रूलर राजा and all the great people और सभी बड़े लोग वेंट गए to the mouth of the river नदी के मुहाने पर।
टू फ़िश मछली पकड़ने बाय टॉर्च लाइट मशालों की रोशनी में। देयर वर वहाँ पर थी हंड्रेड्स सैकड़ों ऑफ़ बोट्स नावें एंड और ऑन the white sand सफ़ेद बालू में between the water and the forest पानी और जंगल के बीच में ड्वेलिंग्स ऑफ़ लीव्स ड्वेलिंग्स घर ऑफ़ लीव्स पत्तियों के वर बिल्ट बनाए गए थे फॉर the house hold घर के रूप में ऑफ़ the rajas राजाओं के। द स्मोक धुआँ ऑफ़ कुकिंग फायर्स भोजन बनाने की आग का वॉज़ था लाइक अ ब्लू मिस्ट एक नीली धुंधलके की तरह, नीले कोहरे की तरह ऑफ़ द इवनिंग शाम के एंड और मैनी वॉइसेस बहुत सी आवाज़ें रेंग गूंज रही थी इन एट इसमें जॉयफुली खुशी के साथ। वाइल जिस वक्त दे वर मेकिंग वो तैयार कर रहे थे द बोट्स नावों को ready to beat up the fish यानी <clears throat> मछलियाँ पकड़ने के लिए तैयार कर रहे थे। माय ब्रदर मेरा भाई केम आया टू मी मेरे पास एंड सैड और बोला टू नाइट आज की रात। I looked मैंने देखा टू माई वेपन्स अपने हथियारों को एंड when और जब द टाइम केम समय आया आर कैनो हमारी नाव टुक इट्स प्लेस अपना स्थान ले लिया हमारी नाव ने इन द सर्कल घेरे में ऑफ़ बोट्स नावों के कैरिंग जो कि ले जा रही थीं द टॉर्चेस मसाल, मशालों को। द लाइट्स रोशनियाँ ब्लेज्ड यानी चमकी ऑन द वाटर पानी पर बट लेकिन बिहाइंड द बोट्स यानी उन नावों के पीछे देयर वॉज़ डार्कनेस अंधेरा था। वेन जब द शाउटिंग चीखना शोरगुल बिगेन शुरू हुआ एंड द एक्साइटमेंट और उत्तेजना मेड देम ने उन्हें बना दिया। लाइक मैड पागल लोगों की तरह वी ड्रॉप्ड आउट तब हम निकल गए। द वाटर स्वेलोड जो पानी था वो निगल गया आर फायर हमारी आग को एंड we floated back और हम वापस तैरने लगे टू द शोर किनारे की ओर दैट वॉज़ डार्क जो अंधेरा था। With only here and there केवल यहाँ वहाँ the glimmer of anger embers ember होते हैं अंगारे, अंगारों की चमक थी।
ग्लिमर माने चमक होती है। We could hear हम सुन सकते थे the talk बातचीत ऑफ़ स्लेव गर्ल्स गुलाम लड़कियों की एमंगस the shades यानी वहाँ जो शेड्स थी, जो मतलब शरण स्थली या निवास स्थान थे, जो जगह थी वहाँ पर हम, हमें लड़कियों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। Then तब we found हमें मिला अ प्लेस एक जगह डेजर्टेड जो कि खाली थी एंड साइलेंट और शांत थी। We waited हमने इंतज़ार किया देयर वहाँ पर। She came वो आई। She came running वो दौड़ती हुई आई अलोंग the शोर किनारे पर रैपिड तेज एंड लीविंग नो ट्रेस और कोई भी निशान ना छोड़ते हुए लाइक like, जैसे कि अ लीफ एक पत्ती हो ड्रिवन बाय the wind जो हवा के साथ उड़कर आई हो इनटू the सी समुद्र में। My brother मेरे भाई ने सैड कहा ग्लूमीली उदासी के साथ। गो जाओ एंड टेक हर और उसे ले लो। कैरी हर उसको ले आओ इनटू आर बोट अपनी नाव में। I lifted मैंने उठाया हर उसको इन माई आर्म्स अपनी बाहों में। She painted वो हाँफ रही थी हर हार्ट उसका दिल वॉज़ बीटिंग धड़क रहा था। अगेंस्ट my breast मेरे सीने के से टिका हुआ। I said मैंने कहा I take you मैं तुमको ले जा रहा हूँ फ्रॉम those people इन लोगों से दूर। You came तुम तुम आई टू the cry यानी पुकार सुनकर ऑफ़ my heart मेरे दिल की। बट लेकिन मेरी बाहें टेक you तुमको ले जा रही हैं इनटू my boat मेरी नाव में अगेंस्ट the will इच्छा के खिलाफ ऑफ़ the great बड़े लोगों की। It is right ये सही है सैड my brother मेरे भाई ने कहा। We are man हम ऐसे लोग हैं who take जो ले लेते हैं what we want जो हम चाहते हैं एंड can hold it और उसको पकड़े रह सकते हैं अगेंस्ट मैनी बहुत सारे लोगों के खिलाफ। <coughs> We should have taken हमें उसको ले जाना चाहिए था इन डे लाइट दिन की रोशनी में। I said मैंने कहा let us be of हमें भाग निकलना चाहिए। फॉर क्योंकि सिंस फॉर सिंस क्योंकि she was वो थी इन माई बोट मेरी नाव में। I began to think मैं सोचने लगा ऑफ़ आर रूलर्स अपने राजा के मैनी मैन बहुत सारे लोगों के बारे में। यस हाँ let us be of हमें भाग जाना चाहिए सैड my brother मेरे भाई ने कहा वी आर कास्ट आउट हमें बाहर निकाल दिया गया है, यानी अब हम अछूत हो गए।
एंड और this boat ये नाव is our country now अब हमारा देश है। तो मतलब हमारा अब देश निकाला हो गया क्योंकि हमने रानी की नौकरानी को उठाया है, भगाया है तो अब हम कास्ट आउट हो गए, यानी अछूत हो गए, अब हमारा देश निकाला हो गया। तो this boat is our country now अब ये जो नाव है, यही हमारा देश है। एंड the सी और समुद्र is our refuge हमारी <clears throat> शरण स्थली है। ही लिंगर्ड वो रुका रहा विद his foot अपना पैर टिकाकर ऑन the shore किनारे पर। एंड और आई मैंने एंट्रीटेड हिम उससे प्रार्थना की टू हेसन जल्दी करने की फॉर क्योंकि I remembered मुझे याद था the stroke of her heart strokes माने कि धड़कने ऑफ हर हार्ट उसके दिल की अगेंस्ट my breast जो कि मेरे सीने से लगकर मैंने महसूस की थी। एंड थॉट और मैंने सोचा दैट के टू मैन दो लोग can not with stand सामना नहीं कर सकते अ हंड्रेड सौ लोगों का। We left हम चल दिए पैडलिंग यानी चप्पू चलाते हुए डाउन स्ट्रीम धारा के नीचे क्लोज टू the bank यानी किनारे के समीप, किनारे के पास। एंड और एज we passed by जब हम गुजरे the creek उस कटान से वेयर जहाँ दे वर फिशिंग वो मछलियाँ पकड़ रहे थे। The great shouting had ceased तो जो बहुत तेज़ शोर था वो हैड सीज्ड रुक गया, बंद हो गया। बट लेकिन the murmur बड़बड़ाहट ऑफ़ वॉइसेस आवाज़ों की वॉज़ लाउड तेज़ थी लाइक जैसे कि the humming बजबजाहट ऑफ़ इंसेक्ट्स कीड़ों की फ्लाइंग उड़ते हुए एट नून डे दोपहर में। The boats नावें फ्लोटेड तैर रही थीं क्लस्टर्ड टुगेदर क्लस्टर्ड माने आपस में जुड़ी हुई या समूह बने हुए ग्रुप में, साथ में समूह में तैर रही थीं। इन the red light लाल रोशनी में ऑफ़ टॉर्चेस मशालों की अंडर अ ब्लैक रूफ एक काली छत के नीचे ऑफ़ स्मोक धुएँ की। एंड मैन और पुरुष टॉक्ड बात कर रहे थे ऑफ़ their sport अपने खेल की। मैन पुरुष that boasted जो कि शेखी मारते थे एंड प्रेज्ड और तारीफ़ें करते थे एंड जियर्ड और मजाक बनाते थे। मैन वो मर्द that would have been जो कि होते आर फ्रेंड्स हमारे दोस्त इन the morning सुबह को। बट लेकिन ऑन that night उस रात को वर ऑलरेडी पहले ही बन चुके थे आर एनिमी हमारे दुश्मन। क्योंकि इस लड़की को जो भगाया तो इसकी वजह से दुश्मन बन चुके थे। We pedalled हमने चप्पू चलाए स्विफ्टली तेज़ी से पास्ट उनके पास से मतलब कि गुजर गए। पैडल्ड पास्ट का मतलब गुजर गए तेज़ी से।
पैडल मारते हुए, पैडल क्योंकि नाव है तो नाव के जो पैडल मतलब चप्पू हुए। We had no more friends अब हमारे कोई मित्र नहीं थे, कोई दोस्त नहीं थे इन the country इस देश में ऑफ़ our birth जहाँ हम पैदा हुए थे। She sat वो बैठी हुई थी इन the middle बीच में ऑफ़ the canoe उस नाव के विद कवर्ड फेस अपने चेहरे को ढके हुए साइलेंट शांत एज जैसे कि she is now वो अब है। अनसीइंग बिना देखे एज she is now जैसी कि वो अब है। And I had no regret और मुझे कोई अफसोस नहीं था at what I was leaving उस पर जो मैं छोड़ रहा था। Because क्योंकि I could hear मैं सुन सकता था हर ब्रीदिंग उसकी सांसों को क्लोज टू मी मेरे बिल्कुल पास as I can hear her now जितना कि मैं अभी उसको सुन रहा हूँ। ही पॉज्ड वो रुका लिसन्ड सुना विद his year अपने कानों से टर्न्ड घुमाकर टू the doorway दरवाजे की ओर। Then तब शुक his head उसने अपना सिर हिलाया एंड वेंट ऑन और कहना जारी रखा। My brother मेरा भाई वांटेड चाहता था टू शाउट चिल्लाना the cry of challenge यानी उनको चुनौती की आवाज़ देना चाहता था। वन क्राई ओनली केवल एक आवाज़ to let the people know कि लोग जान जाएँ we were हम थे फ्री बॉर्न आज़ाद पैदा हुए रॉबर्ट्स डाकू who trusted जो विश्वास करते थे अवर आर्म्स अपनी बाहों पर एंड the great सी और महान समुद्र पर। एंड अगेन और फिर से आई बेग्ड हिम मैंने उससे प्रार्थना की in the name of our love अपने प्यार की खातिर टू बी साइलेंट कि वो चुप रहे। Could I not hear क्या मैं नहीं सुन रहा था हर ब्रीदिंग उसकी सांसों को क्लोज टू मी मेरे समीप, मेरे पास। I knew मैं जानता था the pursuit पीछा वुड कम क्विक एनफ यानी बहुत जल्दी ही किया जाएगा, क्योंकि लोगों को जल्दी ही पता चल जाएगा कि ये लोग लड़की को लेकर भाग गए हैं तो जल्दी ही उनका पीछा किया जाएगा। My brother loved me मेरा भाई मुझे प्यार करता था। ही डिप्ड उसने डुबोया his pedal अपना चप्पू विदाउट अ स्प्लैश बिना आवाज़ किए। ही ओनली सैड उसने केवल कहा there is half a man अब केवल आधा आदमी रह गया है इन you now तुम्हारे अंदर। यानी मैं उससे बार बार मना कर रहा हूँ तो भाई मुझसे कह रहा है कि अब तुम्हारे अंदर केवल आधा आदमी रह गया है the other half और दूसरा आधा आदमी is in that woman उस महिला के अंदर समा गया है।
I can wait मैं इंतज़ार कर सकता हूँ व्हेन जब you are a whole man again तुम दोबारा से होल मैन पूरे पुरुष बन जाओगे, तब तक मैं इंतज़ार कर सकता हूँ। You will come back तुम वापस आओगे विद मी मेरे साथ हियर यहाँ पर। <clears throat> टू शाउट चिल्लाने के लिए डिफायंस विरोध। तो इन लोगों को डिफाई करने के लिए, इन लोगों को चैलेंज देने के लिए, इन लोगों का सामना करने के लिए तुम मेरे पास आओगे जब तुम पूरे इंसान बन जाओगे। अभी तुम आधे मर्द रह गए हो, आधा, आधी मर्दानगी तुम्हारी इस महिला के अंदर चली गई है। वी आर सन्स हम बेटे हैं ऑफ़ the same mother एक ही माँ के। तो वो भाई मतलब ये कहना चाहता है कि अभी तुम जो इतने बुजदिल दिखाई दे रहे हो, तुम कैसे हो सकते हो? हम दोनों भाई एक ही माँ के बेटे हैं। I made no answer मैंने कोई जवाब नहीं दिया। ऑल my strength मेरी सारी ताकत एंड ऑल my spirit और मेरी सारी भावनाएँ वर थीं इन my hands मेरे हाथों में that held जिन्होंने पकड़ रखा था the pedal चप्पू। फॉर क्योंकि आई लॉन्ग्ड मैं चाहता था टू बी रहना विद हर उसके साथ। इन अ सेफ़ प्लेस एक सुरक्षित स्थान पर बियॉन्ड the reach जो पहुँच से दूर हो ऑफ़ मेंस एंगर मर्दों के गुस्से के एंड ऑफ़ विमेंस स्पाइट और महिलाओं की नफरत के। माई लव मेरा प्यार वॉज़ था सो ग्रेट इतना महान दैट के I thought it मैंने सोचा it could give it could guide me ये मेरा पथ प्रदर्शन कर सकता था टू अ कंट्री एक देश में वेयर जहाँ डेथ मृत्यु वॉज़ अननोन अज्ञात थी। इफ़ यदि I could only escape मैं केवल बचकर निकल भागूं फ्रॉम इंचीमिडाज फ्यूरो इंचीमिडा वही रानी है उसके गुस्से से फ्यूरी माने गुस्सा। And from our rulers sword और अपने राजा की तलवार से। We pedalled हमने चप्पू चलाए विद हेस्ट जल्दबाजी में। ब्रीदिंग सांस लेते हुए थ्रू आर टीथ अपने दांतों में से होकर। The blades जो चप्पू थे बिट डीप उन्होंने गहराई से काटा इनटू the smooth water चिकने पानी को। We passed out हम गुजरे आउट ऑफ़ the river नदी में से होकर। We flew हम उड़े इन क्लियर चैनल्स साफ़ सुथरे चैनल्स में ये मतलब समुद्र के चैनल होते हैं, जैसे इंग्लिश चैनल इंग्लैंड को जोड़ता है समुद्र से तो ये चैनल पानी की धारा होती है तो हम साफ़ पानी की धाराओं में <clears throat> फ्लू मतलब तैरे क्या उड़ नाव ही चलाई या उड़ना तो नहीं है। We flew हम तैरे इन क्लियर चैनल साफ़ पानी की धाराओं में एमंगस्ट the shallows shallow होते हैं उथले पानी तो उथले पानियों के बीच। We skirted हम घूमे the black coast काले तट पर। We skirted हम घूमे the sand beaches बालू के तटों पर। वेयर जहाँ द सी समुद्र स्पीक्स बोलता है। इन विस्पर्स फुसफुसाकर टू the land ज़मीन से। एंड और the gleam चमक ऑफ़ वाइट सैंड सफ़ेद बालू की फ्लैश्ड बैक वापस चमकती थी पास्ट are boat हमारी नाव के पास से सो स्विफ्टली इतनी तेज़ी से she ran upon the water वो पानी पर तैर रही थी, यानी हमारी नाव इतनी तेज़ी से तैर रही थी पानी पर। We spoke हम बोले नॉट नहीं अच्छा हम नहीं बोले we spoke not हम नहीं बोले। ओनली वंस केवल एक बार I said मैंने कहा स्लीप सो जाओ डायमिलिन ये उसकी पत्नी का नाम है जिसको भगा कर ला रहा है इस लड़की को, उसी लड़की का नाम है। सो जाओ डायमिलिन फॉर क्योंकि सून जल्दी ही you may want तुम, तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी ऑल your strength अपनी सारी ताकत की। I heard मैंने सुना the sweetness मधुरता ऑफ़ हर वॉइस उसकी आवाज़ की बट लेकिन I never turn मैंने बिल्कुल नहीं घुमाया my head मेरा सिर। क्योंकि जो अड़सठ है, वो केवल आगे की ओर देख रहा है। वो बैठी हुई है नाव में, वो उसको देख नहीं रहा, केवल आवाज़ उसकी सुनाई दे रही है, लेकिन मुड़कर नहीं देख रहा। वो उसका फोकस कहाँ है? यहाँ से भाग निकलने पर, नाव चलाने पर, तेज़ी से नाव चलाने पर उसका पूरा फोकस है, इसीलिए वो कह रहा है but I never turn my head लेकिन मैंने अपना सिर बिल्कुल नहीं घुमाया। The sun रोज सूरज उगा एंड स्टिल और अभी भी we went on हम चले जा रहे थे। वाटर पानी फैल गिरा फ्रॉम my face मेरे चेहरे से लाइक जैसे कि रेन यानी बारिश गिरती है फ्रॉम अ क्लाउड एक बादल से। We flew हम उड़ रहे थे इन the light रोशनी में एंड हीट और गर्मी में। I never looked back मैंने कभी वापस नहीं देखा बट लेकिन I knew मैं जानता था दैट के माई ब्रदर्स आइज़ मेरे भाई की आँखें बिहाइंड मी मेरे पीछे वर लुकिंग देख रही थीं स्टेडीली लगातार अहेड आगे की ओर। फॉर क्योंकि the boat went नाव चली एज स्ट्रेट इतनी ही सीधी एज जितना के अ बुशमैन्स डार्ट एक जो जंगली आदमी होता है उसका डार्ट माने तीर चलता है जितना। वेन जब it leaves छोड़ता है the end.
सिरा ऑफ़ the सम्पिटन। सम्पिटन मलेशिया की एक ब्लोगन होती है, एक मतलब बंदूक टाइप की होती है जिसमें से तीर निकलते हैं। तो जब ये संपिटन की यानी उस ब्लोगन की सिरे को छोड़ता है तो तीर जितनी तेज़ी से जाता है इतनी तेज़ी से हमारी नाव जा रही थी। There was no better paddler, यानी कोई भी बेहतर पैडलर यानी नाव चलाने वाला खिवैया नहीं था। नो बेटर स्टीयरमैन, कोई भी बेहतर स्टीयरमैन वही नाव चलाने वाला नहीं था। Then my brother, मेरे भाई से। मेनी टाइम्स, बहुत बार, टुगेदर साथ साथ, we had one, हमने जीती थी, रेसेस दौड़ें, इन that canoe उस नाव में। बट लेकिन, we never had put out, हमने कभी भी ख़त्म नहीं की थी आर स्ट्रेंथ अपनी ताकत, एज we did then जितने कि हम उस वक्त ख़त्म कर रहे थे, यानी हमारी ताकत ख़त्म नहीं होती थी, हम रेस जीत जाते थे, नौका दौड़ को जीत जाते थे, लेकिन हमारी ताकत ख़त्म नहीं होती थी जैसी कि उस वक्त हो रही थी। Then when for the last time, जब अंतिम बार we pedal together, हमने साथ साथ नाव चलाई थी। There was no braver, there was मतलब कि नहीं था, no braver and stronger man, कोई भी ज़्यादा बहादुर और ज़्यादा ताकतवर आदमी इन आर कंट्री हमारे देश में, then my brother मेरे भाई से। I could not spare, मैं नहीं बचा सका, the strength ताकत, टू टर्न my head मेरा सिर घुमाने की, एंड लुक एट हिम और उसकी ओर देखने का। बट एवरी मोमेंट लेकिन हर पल, I heard मैंने सुना, the his यानी आवाज़, ऑफ his breath उसकी सांसों की, गेटिंग लाउडर तेज होती हुई, बिहाइंड मी मेरे पीछे। स्टिल अभी भी, ही did not speak वो नहीं बोल रहा था। The sun was high सूरज ऊपर था। The heat गर्मी, क्लंग चिपक गई, टू my back मेरी पीठ पर, लाइक जैसे कि अ फ्लेम ऑफ फायर एक आग की लपट हो। माय रिब्स <clears throat> मेरी पसलियाँ, वर रेडी तैयार थीं, टू बर्स्ट फट जाने के लिए। बट लेकिन, I could no longer get मुझे अब नहीं आ रही थी, एनफ एयर पर्याप्त हवा, इनटू my chest मेरे सीने में, यानी मुझे सांस भी नहीं आ रही थी। एंड then और तब, I felt मैंने महसूस किया, I must cry out कि मुझे चीख पड़ना चाहिए।
विद my last breath अपनी अंतिम सांस के साथ। Let us rest हमें आराम करना चाहिए। गुड ठीक है ही आंसर्ड उसने जवाब दिया। एंड his voice और उसकी आवाज़ वॉज़ फर्म दृढ़ थी। He was strong वो ताकतवर था। He was brave वो बहादुर था। ही न्यू वो नहीं जानता था। ही न्यू not fear वो डर को नहीं जानता था। एंड नो फटीग और वो कोई फटीग होती है थकान, वो थकान को भी नहीं जानता था। My brother मेरा भाई। अ मरमर एक बड़बड़ाहट पावरफुल ताकतवर एंड जेंटल और नाजुक सी विनम्र सी। अ मरमर एक बड़बड़ाहट वास्ट जो कि विशाल थी एंड फेंट और धुंधली थी। The murmur बड़बड़ाहट of trembling leaves कांपती हुई पत्तियों की। ऑफ़ स्टरिंग बाउज स्टरिंग माने हिलती हुई बाउज लताओं की, डालियों की। रेन दौड़ गई थ्रू the tangled depths यानी टेंगल्ड होती हैं उलझी हुई डेप्थ्स गहराइयाँ ऑफ़ the forest जंगलों की। रेन ओवर दौड़ गई the starry smoothness सितारों से भरी हुई चिकनाहट पर ऑफ़ The Lagoon lagoon की, यानी जो समतल पानी था तो उस पर स्मूथनेस पर एकदम दौड़ गई एक बड़बड़ाहट, एक सरसराहट। एंड the water और पानी बिटवीन the piles ढेरों के बीच में, यानी चट्टानों के बीच में लेप्ट छप छपाया the slimy slimy timber यानी स्लिमी यानी चिकने टिम्बर लकड़ी को वंस एक बार विद अ सडन स्प्लैश अचानक स्प्लैश वो पानी की आवाज़ होती है, छपाक की आवाज़ होती है तो छपाक पानी की आवाज़ से वो जो लकड़ी थी नाव की, वो एकदम से फिर से भीगी। अ ब्रेथ एक झोंका ऑफ़ वार्म एयर गर्म हवा का टच्ड छू गया the two men's faces उन दोनों मर्दों के चेहरों को एंड पास्ड ऑन और गुजर गया विद अ मोर्नफुल साउंड एक दुख भरी आवाज़ के साथ। अ ब्रेथ एक झोंका लाउड ज़ोर का एंड शॉर्ट और छोटा लाइक जैसे कि एन अनईजी एक बेचैनी से भरी हुई साई आह ऑफ़ the dreaming अर्थ सपना देखती हुई धरती की। अरसद वेंट ऑन अरसद ने कहना जारी रखा इन एन इवन एक समान लो धीमी वॉइस आवाज़ में। We rain हमने दौड़ाई आर कैनो अपनी नाव ऑन the white beach सफ़ेद बीच पर ऑफ़ अ लिटिल बे छोटी घाटी के क्लोज जो के पास था टू अ लॉन्ग टंग लंबी जीभ के ऑफ़ लैंड ज़मीन की that seemed जो लगती थी टू बार रोकती हुई आर रोड हमारा रास्ता। अ लॉन्ग एक लंबी वुडेड लकड़ी की केप केप मतलब कि अंतरीप गोइंग जाती हुई फार दूर इनटू the सी समुद्र में। My brother मेरा भाई न्यू जानता था that place उस जगह को। बियॉन्ड the cap अंतरीप के आगे अ रिवर एक नदी हैज़ इट्स एंट्रेंस उसका मुहाना है, उसका प्रवेश द्वार है एंड थ्रू द जंगल और जंगल में होकर ऑफ़ that land उस ज़मीन के there is a narrow path वहाँ एक सकरा सा पतला सा रास्ता है। We made a fire हमने आग जलाई एंड कुक्ड राइस और चावल पकाया। Then we lay down तब हम लेट गए टू स्लीप सोने के लिए ऑन the soft sand नरम रेत पर इन the shade छाया में ऑफ़ आर कैनो अपनी नाव की। When she while she watched जबकि वो देखती रही। No sooner had I closed जैसे ही मैंने बंद की माई आइज़ मेरी आँखें then तभी I heard मैंने सुना हर क्राई उसकी चीख ऑफ़ अलार्म डर की। वी हम लीप्ड अप उछल पड़े। The sun Suraj was half way down आधा नीचे आ चुका था the sky आकाश में ऑलरेडी पहले ही। एंड कमिंग इन साइट और हमारी दृष्टि में आते हुए इन द ओपनिंग यानी खुला जहाँ पर मुहाना था ऑफ़ the बे घाटी का we saw हमने देखा अ प्रो। प्रो एक मलेशिया की बोट होती है, नाव होती है तो हमने एक नाव को मैंड यानी मर्दों से भरी हुई मैंड बाय मैनी पैडलर्स जिसमें बहुत सारे नाविक भरे हुए थे। We knew हम जान गए इट इसको एट वंस तुरंत। It was ये थी one of our Raja's prows हमारे राजा की नावों में से एक। दे वर वॉचिंग वो देख रहे थे द शोर किनारे को एंड सॉ अस और उन्होंने हमें देख लिया। They beat the gong उन्होंने गोंग बजा दिया। कहते हैं घंटे को गोंग तो उन्होंने घंटा बजा दिया, यानी अलार्म कह सकते हैं, नगाड़ा बजा दिया, ऐसा कह सकते हैं। And turn the head of the prow and turn और मोड़ दिया the head यानी सिर सिर क्या होता है, आगे का हिस्सा ऑफ the pro नाव का इनटू the बे खाड़ी में। I felt मैंने महसूस किया my heart मेरा दिल बिकम वीक कमज़ोर हो गया था विद इन माई ब्रेस्ट मेरे सीने के अंदर। डायमिलिन सेट डायमिलिन बैठी हुई थी ऑन the sand बालू में एंड कवर्ड हर फेस और उसने अपना चेहरा ढक लिया। There was no escape यहाँ बचना हो नहीं सकता था बाय the सी समुद्र में। My brother laughed मेरा भाई हंसा। He had the gun उसके पास बंदूक थी। You had given him Tuan Tuan जो तुमने उसे दी थी बिफोर you went away इससे पहले कि जब तुम गए थे, यानी तुमने जाने से पहले जो उसको दी थी। बट लेकिन there was only a handful of powder लेकिन केवल मुट्ठी भर पाउडर था पाउडर गन पाउडर यानी बारूद केवल मुट्ठी भर था। ही स्पोक वो बोला टू मी मुझसे क्विकली जल्दी से। रन भाग जाओ with her along the path with her उसको लेकर अलोंग the path इस रास्ते पर। I shall keep them back मैं उनको वापस रोके रखूँगा फॉर क्योंकि they have no firearms उनके पास कोई भी गोला बारूद नहीं है। एंड और landing in the face landing माने उतरना, सामने आना in the face of a man एक ऐसे आदमी के विद अ गन जिसके पास बंदूक हो is certain death निश्चय मृत्यु है फॉर सम कुछ के लिए, कुछ लोगों के लिए रन विद हर इसलिए तुम उसको लेकर भाग जाओ। ऑन the other side दूसरी ओर ऑफ that wood जंगल के there is a fisherman's house एक मछुआरे का घर है एंड अ कैनो और वहाँ एक नाव भी है। वेन जब I have fired मैं चला दूँगा ऑल the shots सारी गोलियाँ I will follow तो मैं भी पीछे से आ जाऊँगा। I am a great runner मैं तो बहुत तेज़ दौड़ने वाला हूँ। And before they can come up और इससे पहले कि वो लोग आ पाएँगे we shall be gone हम लोग भाग जाएँगे। I will hold out मैं पकड़े रहूँगा या मैं सामना करता रहूँगा एज लॉन्ग एज जब तक के I can मैं कर सकता हूँ। फॉर क्योंकि she is वो है बट अ वुमन केवल एक औरत that can neither run जो कि ना तो दौड़ सकती है नॉर फाइट ना ही लड़ सकती है। बट लेकिन she has your heart उसके पास तुम्हारा दिल है इन हर वीक हैंड्स उसके कमज़ोर हाथों में। He dropped behind the canoe.
वो कूद गया बिहाइंड the canoe यानी नाव के पीछे। The prow was coming वो जो नाव थी, आ रही थी। She and I ran मैं और वो लड़की दौड़ने लगे। डायमिलीन शी मतलब कि डायमिलीन और मैं दौड़ने लगे। एंड और एज we rushed along जब हम दौड़े the path रास्ते पर I heard मैंने सुना शॉट्स यानी धमाके की आवाज़। My brother fired मेरे भाई ने फायर किया वंस एक बार ट्वाइस दो बार and the booming of the gong ceased और बूमिंग माने जो आवाज़ आ रही थी ऑफ़ the gong घड़ियाल की सीज्ड रुक गई। There was silence शांति थी बिहाइंड अस हमारे पीछे। That neck of land neck माने गर्दन मतलब कि रास्ता ऑफ़ लैंड ज़मीन का is narrow पतला है। बिफोर इससे पहले I heard मैंने सुना my brother fire मेरे भाई को फायर करते हुए the third shot तीसरी गोली को I saw मैंने देखा the shelving शोर। शेल्विंग होता है ढालू, शोर किनारा। मैंने देखा ढालू किनारा एंड I saw और मैंने देखा the water पानी को अगेन फिर से। The mouth मुहाना ऑफ़ अ ब्रॉड रिवर एक चौड़ी नदी का। We crossed हमने पार किया अ ग्रासी ग्लेड एक घास से भरी हुई घाटी को। We rain down हम दौड़े टू the water पानी की ओर। I saw मैंने देखा अ लो हट एक छोटी सी कुटिया एबव the black mud काली कीचड़ के ऊपर एंड अ स्मॉल कैनो और एक छोटी सी नाव होल्ड अप वहाँ मतलब मैं घसीटते हुए ले गया। होल्ड अप का मतलब होता है घसीटना तो एक छोटी सी नाव को मैंने घसीटा। I heard मैंने सुना अनदर शॉट एक और आवाज़ गोली की बिहाइंड मी मेरे पीछे। I thought मैंने सोचा that is his last charge ये उसकी अंतिम गोली है। We rushed down हम दौड़े टू the canoe नाव की ओर। अ मैन केम एक आदमी आया रनिंग दौड़ता हुआ फ्रॉम the हट उस कुटिया से, झोपड़ी से बट लेकिन आई लीप्ड ऑन हिम मैं उसके ऊपर कूदा एंड we rolled together और हम लुढ़कने लगे साथ साथ इन the mud कीचड़ में। Then I got up तब मैं उठा एंड he ले स्टिल और वो शांत लेट गया एट my feet मेरे कदमों पर, यानी उस आदमी को उसने मार डाला।
I don't know मुझे नहीं पता whether I had killed him not him or not कि मैंने उसे मारा था या नहीं। यानी जिस एक आदमी जिसकी कुटिया थी और जिसकी नाव थी, अब उसने देखा अपनी नाव कोई कि ये लेके जा रहा है अड़सठ और डायमिलीन तो वो लड़ने लगा उससे। लड़ते लड़ते वो शांत हो गया आदमी, उस नीचे गिर पड़ा तो लेकिन उसे पता नहीं है कि वो आदमी मारा था कि नहीं मारा था। लेकिन हाँ अब वो इस लायक नहीं रहा कि इनसे नाव को छीन ले। I and डायमिलीन मैंने और डायमिलीन ने पुश्ड the मतलब धक्का दिया the canoe नाव को ए फ्लोट और उसे तैराया, धक्का देकर उसे तैराया नाव को। I heard मैंने सुनी यल्स चीखें बिहाइंड मी मेरे पीछे एंड I saw और मैंने देखा my brother मेरे भाई को रन दौड़ते हुए अक्रॉस the Glade उस खाई के मतलब घाटी के पार। मैनी मैन बहुत से लोग, बहुत से आदमी वर बाउंडिंग कूद रहे थे, उछल रहे थे आफ्टर हिम उसके पीछे। आई टुक हर मैंने उसको लिया इन माई आर्म्स मेरी बाहों में एंड थ्रू हर उसको डाल दिया इन the boat नाव में। Then leaped in my self और फिर मैं खुद कूद गया उस नाव में। वेन जब I looked back मैंने वापस देखा I saw मैंने देखा दैट के my brother मेरा भाई हेड फॉलन गिर चुका था। ही फेल वो गिर गया एंड वॉज़ अप अगेन और फिर से खड़ा हो गया। बट लेकिन the man वो आदमी वर क्लोजिंग यानी पीछे पीछे आ रहे थे राउंड हिम उसके चारों ओर। ही शाउटेड वो चिल्लाया I am coming मैं आ रहा हूँ। The man were close to him और वो बाकी के जो लोग थे और उसके पास पहुँच गए। I looked मैंने देखा मैनी मैन बहुत से आदमी थे। Then I looked फिर मैंने देखा एट हर उसकी ओर, यानी डायमिलिन की ओर देखा। Tuan I pushed the canoe Tuan मैंने धक्का दिया नाव को। I pushed it मैंने इसको धक्का दिया इनटू डीप वाटर गहरे पानी में। She was kneeling वो झुकी हुई थी फॉरवर्ड आगे की ओर लुकिंग एट मी मेरी ओर देखते हुए। एंड I said और मैंने कहा टेक your pedal तुम अपना चप्पू उठा लो। वाइल जबकि I struck मैंने पानी को मारा I struck the water मैंने पानी को मारा विद माइन अपने चप्पू से। Tuan I heard him cry Tuan मैंने उसको चिल्लाते हुए सुना, यानी अपने भाई को चिल्लाते हुए सुना। I heard him calling my name I heard him cry my name twice मैंने उसको दो बार अपना नाम चिल्लाते हुए सुना। एंड I heard और मैंने सुनी वॉइसेस आवाज़ें शाउटिंग चिल्लाते हुए किल मार डालो स्ट्राइक मार डालो। I never turn back मैंने पीछे मुड़कर बिल्कुल नहीं देखा। तो मैंने आपको बताया था ना कि ये क्या हुआ था और ऐसा वो क्यों महसूस कर रहा है इस वक्त, शर्मिंदगी क्यों महसूस कर रहा है? तो यही वो बात थी। उसने अपने भाई को मर जाने दिया। उसका भाई चिल्ला रहा है कि और उसको लोग मार डाल रहे हैं। और ये शायद दोनों मिलकर लड़ते तो दोनों मिलकर जबकि वो पहले ही बता चुका है हम दोनों बहुत ताकतवर थे, दोनों मिलकर लड़ते तो शायद उसका भाई नहीं मरता। लेकिन ये इस लड़की के चक्कर में इसको लेकर भाग लिया, जबकि भाई इसी की वजह से आ रहा था इसके साथ। भाई को तो इस लड़की से प्यार नहीं था, इसको लड़की से प्यार था, लेकिन भाई ने इसका इतना ज़्यादा साथ दिया और अब जब भाई मर रहा था तो ये लड़की को लेकर भाग रहा था। Kill strike I never turn back मैंने कभी मुड़कर पीछे नहीं देखा। I heard him calling my name मैंने I heard him मैंने उसको सुना। कॉलिंग पुकारते हुए my name मेरा नाम अगेन फिर से। विद अ ग्रेट श्रीक बहुत तेज चीख के साथ। एंड when और जब लाइफ is going out जीवन निकल रहा होता है टुगेदर एक साथ विद the voice आवाज़ के साथ। And I never turn my head और मैंने अपना सिर बिल्कुल नहीं घुमाया। My own name मेरा खुद का नाम my brother मेरा भाई। थ्री टाइम्स ही कॉल्ड तीन बार वो चिल्लाया। बट लेकिन I was not afraid of life मैं जीवन से नहीं डर रहा था। वॉज़ she not there क्या वो नहीं थी वहाँ पर? इन that canoe उस नाव में। And could I not with her और क्या मैं नहीं उसके साथ फाइंड ढूंढ सकता था अ कंट्री एक देश वेयर जहाँ डेथ is forgotten मृत्यु को भुला दिया जाए वेयर डेथ is unknown जहाँ मृत्यु अज्ञात हो। The white man गोरा आदमी सेट अप बैठ गया, अड़सठ रोज अड़सठ उठा एंड स्टूड और खड़ा हो गया। एन इनडिस्टिंक्ट एक अस्पष्ट एंड साइलेंट और शांत फिगर आकृति एबव the dying embers बुझते हुए अंगारों के ऊपर ऑफ़ the fire आग के। ओवर the Lagoon lagoon के ऊपर अ मिस्ट एक धुंधल का, एक कोहरा ड्रिफ्टिंग उठता हुआ एंड लो और नीचा हेड क्रैप्ट घुस आया था। इरेजिंग यानी साफ़ कर रहा था स्लोली धीरे धीरे the glittering चमकती हुई इमेजेस यानी छवियों को, तस्वीरों को ऑफ़ the stars सितारों की, यानी कि सितारों की जो तस्वीरें हैं साफ़ हो रही हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि दिन निकल रहा है। एंड now और अब अ ग्रेट एक्सपेंस एक बड़ा विस्तार ऑफ़ वाइट वेपर सफ़ेद भाप का कवर्ड the land उसने पानी को ढक लिया। It flowed ये तैर रहा था कोल्ड ठंडा एंड ग्रे और भूरा इन the darkness अंधेरे में।
एडीड इन नॉइजलेस एडी मैंने आपको बताया था भंवर होता है तो यानी लिपटा हुआ इन नॉइजलेस यानी शांत नॉइज़ माने शोर होता है और नॉइजलेस शांत। व्रिल भंवरों में राउंड चारों ओर the tree trunks पेड़ के तनों के एंड और अबाउट the platform चबूतरे पर ऑफ़ the house घर के विच सीम्ड जो लगता था टू फ्लोट अपॉन तैरता हुआ अ रेस्टलेस एक बेचैन एंड इम्पल्पेबल इम्पल्पेबल जिसको ना छुआ जा सके अदृश्य। इल्यूजन दृश्य ऑफ़ अ सी एक समुद्र का। ओनली केवल फार अवे दूर the tops मतलब सिरे, सिर ऑफ़ the trees पेड़ों के स्टूड खड़े थे आउटलाइंड यानी किनारे पर of the twinkle of heaven ये जो ट्विंकल होती है टिमटिमाहट ऑफ़ हेवन आकाश की। लाइक जैसे कि असोम्बर एक गंभीर एंड फॉरबिडिंग और मतलब कि अपशकुनी शोर किनारा अ कोस्ट एक किनारा डिसेप्टिव जो धोखे से भरा हुआ था पिटीलेस निर्दयी था, दयाहीन था एंड ब्लैक और काला था। अरसट्स वॉइस अरसट की आवाज़ वाइब्रेटेड कपकपाई लाउडली ज़ोर से इन the profound peace उस गहन शांति में। I had her there मैंने उसको वहाँ प्राप्त कर लिया। I had her मैंने उसको प्राप्त कर लिया। टू गेट हर उसको प्राप्त करने के लिए I would have faced मैं सामना कर लेता ऑल मैनकाइंड सारी इंसानियत का। बट I had her लेकिन मैंने उसको प्राप्त कर लिया एंड और। His words उसके शब्द वेंट आउट रिंगिंग गूंजते रहे इनटू the empty distances खाली दूर दूर तक। ही पॉज्ड वो रुका एंड सीम्ड टू लिसन और ऐसा लगने लगा कि जैसे वो सुन रहा हो टू देम उनको डाइंग अवे मरते हुए वेरी फार बहुत दूर बियॉन्ड हेल्प बियॉन्ड मीन्स परे हेल्प मदद के एंड बियॉन्ड रिकॉल और इतने दूर बियॉन्ड माने परे रिकॉल के उनको वापस नहीं बुलाया जा सकता। Then तब he said उसने कहा क्वाइटली चुपचाप Tuan I loved my brother Tuan मैं अपने भाई से प्यार करता था। अ ब्रेथ एक झोंका ऑफ़ विंड हवा का मेड हिम शिवर उसको कपकपा गया। हाई एबव his head उसके सिर के ऊपर high above the silent sea शांत समुद्र के ऊपर ऑफ़ मिस्ट कोहरे के। The drooping leaves drooping means उदास पत्तियाँ ऑफ़ the palm ताड़ के पेड़ों की रैटल्ड टुगेदर आपस में टकराई with a mournful and expiring sound mournful दुख से भरी हुई और एक्सपायरिंग मरती हुई साउंड आवाज़ के साथ। The white man गोरा आदमी स्ट्रेस्ड his legs उसने अपनी टांगें फैलाई हिज चिन उसकी ठोड़ी रेस्टेड टिकाई उसने ऑन his chest अपने सीने पर। एंड he murmured और वो बड़बड़ाया सैडली दुखी होकर विदाउट लिफ्टिंग बिना उठाए his head अपना सिर। We all love हम सभी प्यार करते हैं आर ब्रदर्स अपने भाइयों से। अड़सठ वर्स्ट आउट अड़सठ फूट पड़ा with an intense whispering violence एक बड़ी तेज फुसफुसाहट मतलब बड़ी हिंसक तेज आवाज़ में वो फूट पड़ा। What did I care मुझे क्या फ़र्क पड़ता था? Who died कि कौन मरा? I wanted मैं चाहता था पीस शांति इन my own heart अपने खुद के दिल में। ही सीम्ड उसको लगा टू हियर कि उसने सुना हो अ स्टिर एक आवाज़ इन the house घर में। लिसेंड सुना then stepped इन तब अंदर गया नॉइजलेसली बिना कोई आवाज़ किए। The white man गोरा आदमी स्टूड अप खड़ा हो गया। अ ब्रीज एक हवा वॉज़ कमिंग आ रही थी इन फिटफुल पफ्स फिटफुल पागलपन से भरे हुए पफ्स झोंकों के साथ। The stars सितारे शोन चमक रहे थे पेलर, पीले होकर। एज if जैसे कि they had retreated वो लौट गए हों इनटू the frozen जमे हुए डेप्थ्स गहराइयों में ऑफ़ इमेंस स्पेस इमेंस यानी विस्तृत स्पेस अंतरिक्ष में। After a chill gust chill माने बहुत ठंडा गस्ट झोंका ऑफ़ विंड हवा का there were a few seconds कुछ सेकंड ऑफ़ परफेक्ट काम पूर्ण शांति के एंड एब्सोल्यूट साइलेंस और एकदम पूरी खामोशी के। Then तब from behind the black and wavy line from behind पीछे से the black Kali and wavy और लहराती हुई लाइन पंक्ति ऑफ़ the forest जंगलों की a column of golden light एक धारा ऑफ़ गोल्डन लाइट यानी सुनहरी रोशनी की शॉट अप निकल आई इनटू the haven आकाश में एंड स्प्रेड और फैल गई ओवर the semi circle अर्ध गोले के ऑफ़ the eastern horizon पूर्वी क्षितिज के। क्षितिज मैंने आपको बताया, वो जगह जहाँ धरती आकाश मिलते हैं। The sun had risen सूरज निकल आया था। The mist lifted धुंधलका उठ गया। Broke into drifting patches broke टूट गया इनटू ड्रिफ्टिंग तैरते हुए पैचेस यानी गुच्छों में बिखर जाता है। जैसे आपने देखा होगा बादल भी बिखर जाते हैं छोटे छोटे पैचेस में छोटे छोटे टुकड़ों में। वेनिश्ड गायब हो गया इनटू थिन पतले फ्लाइंग उड़ते हुए रीड्स रीद मतलब गुच्छों में कह सकते हैं आप। एंड और the unveiled Lagoon unveiled यानी बिना पर्दे का या खुला हुआ लेगून ले, लेगून लेटा हुआ था, पॉलिश्ड चमकता हुआ एंड ब्लैक और काला इन the heavy shadows गहरी परछाइयों में at the foot of the wall of trees. At the foot माने जड़ों में of the wall of trees जो पेड़ों की दीवार थी उसके। अ वाइट ईगल एक सफ़ेद बाज रोज ओवर it इसके ऊपर उठा विद अ स्लेंटिंग एक ढालू स्लेंटिंग ढालू होती है, एकदम सीधी नहीं होती ना तो स्लेंटिंग एंड पॉन्डरस और विचारों से भरी हुई फ़्लाइट उड़ान के साथ रीच्ड पहुँचा the clear sunshine साफ़ धूप में एंड अपियर्ड और लगा डेजलिंग चमकता हुआ ब्रिलियंट तेज़ी से फॉर अ मोमेंट एक पल के लिए। Then तब सोरिंग उड़ते हुए हायर और ऊपर बिकेम बन गया अ डार्क एक काला मोशनलेस गतिहीन, न हिलने वाला स्पेक मीन्स बिंदु डॉट बिफोर इससे पहले कि it vanished ये गायब हुआ इनटू the blue नीले आकाश में एज if जैसे कि it had left इसने छोड़ दिया हो the earth धरती को फॉर एवर हमेशा के लिए। The white man गोरा आदमी स्टैंडिंग खड़ा हुआ गेजिंग निहारते हुए टुवर्ड्स बिफोर the doorway यानी दरवाजे की ओर हर्ड उसने सुना इन the हट उस झोपड़ी में अ कंफ्यूज्ड एक मतलब हड़बड़ी से भरा हुआ एंड ब्रोकन और टूटा फूटा मरमर, बड़बड़ाहट ऑफ़ डिस्ट्रैक्टेड वर्ड्स अजीब से शब्दों की डिस्ट्रैक्टेड वही टूटे फूटे शब्दों की जो कि मीनिंगलेस होते हैं, जिनका अर्थ समझ में नहीं आता, इतने ज़्यादा टूटे फूटे होते हैं। एंडिंग जिसका अंत हुआ विद अ लाउड ग्रोन ज़ोर की ग्रोन होती है सिसकी, यानी पहले वो कुछ बोला अड़सठ अंदर अपनी पत्नी, क्योंकि उसकी मरी हुई पड़ी है तो वहाँ कुछ बोला और फिर ज़ोर से रोया।
सडनली अचानक अरसट स्टम्बल्ड आउट अरसट लड़खड़ाता हुआ बाहर आया विद आउट स्ट्रेस्ड हैंड्स हाथ फैलाए हुए शिवर्ड कांपते हुए एंड स्टूड स्टिल और खड़ा हो गया शांत फॉर सम टाइम कुछ समय के लिए विद फिक्स्ड आईज आँखें गढ़ाकर then he said तब वो बोला she Burns no मोर अब वो नहीं जल रही है। यानी उसको बुखार आ रहा था ना उस वक्त तो बुखार में जल रही थी। अब वो कह रहा है she Burns no मोर अब वो नहीं जल रही है, यानी ठंडी हो गई है, यानी कि इस दुनिया में नहीं रही। बिफोर his face उसके चेहरे के सामने the sun सूरज शोड चमक रहा था इट्स एज अपने किनारे पर एबव ऊपर the tree tops यानी पेड़ों की चोटियों पर राइजिंग उठते हुए स्टडीली लगातार। The breeze हवा फ्रेशंड ताजी हो रही थी। अ ग्रेट ब्रिलियंस बहुत बड़ी चमक, बहुत तेज चमक बर्स्ट निकल रही थी अपॉन The Lagoon उस लेगून पर मतलब छा रही थी, फैल रही थी। स्पार्कल्ड यानी चमचमा रही थी ऑन the rippling water तैरते हुए पानी पर। The forest jungle came out बाहर आए ऑफ the clear shadows स्पष्ट परछाइयों से ऑफ the morning सुबह की बिकेम हो गए डिस्टिंक्ट स्पष्ट एज if जैसे कि they had rushed वो दौड़ आए हों nearer pass to stop short to stop रुकने के लिए शॉर्ट बिल्कुल पास इन अ ग्रेट स्टर एक तेज स्टर माने बहाव के साथ ऑफ लीव्स पत्तियों के। ऑफ नॉडिंग बाउज नॉडिंग माने हिलती हुई बाउज मीन्स टहनियाँ, शाखाएँ। ऑफ स्वेइंग ब्रांचेस स्वेइंग झूलती हुई ब्रांचेस शाखाओं के साथ। इन the merciless यानी निर्दयी सनशाइन धूप में the whisper फुसफुसाहट ऑफ अनकॉन्शियस लाइफ यानी अवचेतन जीवन की ग्रू लाउडर और तेज हो गई स्पीकिंग बोलते हुए इन एन इनकॉम्प्रीहेंसिव इनकॉम्प्रीहेंसिव जो समझ में ना आए वॉइस आवाज़ में, समझ में ना आने वाली आवाज़ में बोलते हुए राउंड चारों ओर द डम डार्कनेस डम यानी बहरा डार्कनेस अंधेरा ऑफ that human sorrow उस इंसानी दुख का। अरसद आइज़ अरसद की आँखें वॉन्डर्ड घूम रही थीं स्लोली धीरे धीरे then तब स्टेयर्ड घूरने लगी एट द राइजिंग सन उगते हुए सूरज को। I can see nothing मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है he said उसने कहा हाफ़ अलाउड आधा ज़ोर से टू हिमसेल्फ अपने आप से। There is nothing कुछ भी नहीं है सैड the white man गोरे आदमी ने कहा मूविंग चलते हुए टू the as किनारे की ओर ऑफ the platform चबूतरे के एंड वेविंग और हिलाते हुए his hand अपना हाथ टू his boat अपनी नाव को। अ शाउट केम एक मतलब शोर आया फेंटली धीरे से ओवर The Lagoon Lagoon के ऊपर एंड the संपन और जो नाव थी बिगेन टू ग्लाइड तैरने लगी टुवर्ड्स the abode घर की ओर of the friend of ghosts जो भूतों का दोस्त था उसके घर की ओर। यानी नाव जो इसको छोड़कर चली गई थी वाइट मैन को और बाकी लोग दूर चले गए थे इसको छोड़ने के बाद तो अब जब इसने हाथ हिलाया तो नाव वापस इस घर की ओर आने लगी। If you want to come with me if you want अगर तुम चाहते हो टू कम आना विद मी मेरे साथ I will wait तो मैं इंतज़ार करूँगा ऑल the morning पूरी सुबह सेड कहा the white man गोरे आदमी ने लुकिंग अवे दूर देखते हुए अपॉन the water पानी में। नो टुआन नहीं टुआन सेड अरसद अरसद ने कहा सॉफ्टली नरमी से I shall not eat मैं नहीं खाऊँगा और स्लीप ना ही सोऊँगा इन this house इस घर में। बट लेकिन I must first सी मुझे पहले देखना होगा माई रोड मेरा रास्ता। नाउ अब I can see nothing मैं कुछ भी नहीं देख पा रहा हूँ सी नथिंग कुछ भी नहीं देख पा रहा हूँ। There is no light कोई रोशनी नहीं है no peace and no peace और कोई शांति नहीं है इन the world इस संसार में। बट लेकिन there is death मृत्यु है डेथ फॉर मैनी मृत्यु बहुत से लोगों के लिए। वी आर सन्स हम बेटे हैं ऑफ the same mother एक ही माँ के। एंड I left him और मैंने उसको छोड़ दिया in the midst of enemies दुश्मनों के बीच में। But I am going back लेकिन मैं वापस जा रहा हूँ नाउ अब। He drew a long breath उसने एक लंबी सांस खींची। ही ड्रू उसने खींची अ लॉन्ग ब्रेथ एक लंबी सांस एंड वेंट ऑन और जारी रखा इन अ ड्रीमी टोन एक सपना देखते हुए आवाज़ में इन अ लिटिल वाइल थोड़ी देर में I shall सी मैं देखने लगूंगा क्लियर एनफ एकदम साफ टू स्ट्राइक मारने लायक टू स्ट्राइक मारने लायक। बट लेकिन she has died वो मर गई है। एंड now और अब डार्कनेस अंधेरा हो गया। ही फ्लंग उसने फैलाई his arms अपनी बाहें वाइड ओपन एकदम चौड़ी। लेट देम फॉल अलोंग और उनको फिर गिरा दिया his body अपने शरीर की नीचे की ओर। Then stood still फिर शांत खड़ा रहा विद अनमूव्ड फेस बिना हिले चेहरे के साथ एंड स्टोनी आइज और पत्थर जैसी आंखों के साथ स्टेयरिंग घूरते हुए एट the सन सूरज को। The white man गोरा आदमी गॉट डाउन यानी चढ़ गया इनटू his canoe अपनी नाव पर। The polars जो नाव चलाने वाले थे, रेन स्मार्टली, वो तेज़ी से चलने लगे along the sides of the boat, यानी जो नाव के दोनों ओर चप्पू चलने लगे। लुकिंग ओवर their shoulders, अपनी कंधों के ऊपर देखते हुए, एट the beginning, शुरुआत को, ऑफ अ वियरी जर्नी, एक थकाने हुई वाली यात्रा की शुरुआत को, हाई ऊपर, इन the stern, नाव के पिछले भाग में, his head, उसका सिर, मफल्ड अप, ढका हुआ, इन वाइट रैग्स, सफ़ेद टुकड़ों में, द जरागन, जो यानी मालिक था इस नाव का, सेट, बैठा हुआ था, मूडी, उदास, letting his paddle trail in the water, और लेटिंग his pedal यानी उसका जो चप्पू था, ट्रेल, लकीर बनाता जा रहा था, इन द वाटर, पानी में लटका हुआ था तो लकीर बनाता जा रहा था। द वाइट मैन, गोरा आदमी, लीनिंग, झुका हुआ, विद बोथ आर्म्स, दोनों भुजाओं के साथ, ओवर द ग्रास रूफ, घास की छत पर, ऑफ द लिटिल केबिन, छोटे से जो केबिन में, लुक्ड बैक, उसने वापस देखा, एट द शाइनिंग रिपल, चमकती हुई लहरों को, of the boat's wake. Wake मैंने आपको बताया था कि जो लकीर बनाती हुई जाती है नाव, उसको वेक बोलते हैं, तो उस नाव की लकीर की लहरों को उसने देखा। Before the sampan passed out, sampan नाव है, इससे पहले कि नाव गुजरी, ऑफ the lagoon, lagoon से, इनटू द क्रीक, दरार की ओर, ही लिफ्टेड his eyes, उसने अपनी आंखें उठाई। अरसत हैड not moved, अरसत नहीं हिला था। ही स्टूड, वो खड़ा था, लोनली, अकेला, in the searching sunshine, searching ढूंढती हुई, सनशाइन धूप में, एंड ही लुक्ड, और उसने देखा, beyond the great light, beyond माने परे, द ग्रेट लाइट महान रोशनी के यानी सूरज के, ऑफ अ क्लाउडलेस डे, एक बिना बादलों के दिन में सूरज तेज चमकता है, तो उसके पार देखा, इनटू द डार्कनेस, अंधेरे की ओर, ऑफ द वर्ल्ड, संसार के, ऑफ इल्यूजन्स, भ्रम के, कल्पनाओं के, माया जाल के, यानी सूरज के पार जो एक संसार है, जो कल्पनाओं का संसार है, उसकी ओर वो निहार रहा था। तो अब ये कहानी यहीं ख़त्म होती है। ये वीडियो भी हम यहाँ समाप्त करते हैं। धन्यवाद।